हाय फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Deep sea of Wisdom में। फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं M.P Patwari के सिलेबस का टॉपिक। आज हमने लिया है हिंदी। पूरा हिंदी का जितना भी सिलेबस दिया गया है पटवारी की परीक्षा के लिए, जितने भी टॉपिक हैं पूरे इसी एक ही वीडियो में कंप्लीट करवा दिए गए हैं। वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। वीडियो यदि पसंद आए तो उसे लाइक कीजिए, अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा, जिससे और किसी की भी हेल्प हो सके। यदि वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक करना ना भूलें, और यदि आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साइड में लगा बेल आइकन दबा दीजिए। चलिए, हमारा पहला टॉपिक दिया गया है वर्तनी। समझते हैं वर्तनी क्या होती है। फ्रेंड्स, लिखने की रीति को वर्तनी या अक्षरी कहते हैं, इसे हिज्जे भी कहा जाता है। उम्मीद है आपको समझ आया होगा। लिखने की रीति अर्थात लिखने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? वर्तनी या अक्षरी, और इसे हिज्जे भी हिज्जे भी कहा जाता है। वर्तनी का सीधा संबंध उच्चारण से होता है। वर्तनी का सीधा संबंध उच्चारण से होता है। हिंदी में जो बोला जाता है वही लिखा जाता है। यदि उच्चारण अशुद्ध होता तो वर्तनी भी अशुद्ध होगी। प्रायः अपनी मातृभाषा या बोली के कारण तथा व्याकरण संबंधी ज्ञान की कमी के कारण उच्चारण में अशुद्धियाँ आ जाती हैं, जिसके कारण वर्तनी में भी अशुद्धियाँ आ जाती है। इसलिए सही बोलना है और साफ बोलना है तो हम सही और शुद्ध रूप से उसे लिख सकते हैं। नेक्स्ट है, आगे बढ़ते हैं। प्रायः लोग जिन शब्दों के उच्चारण एवं वर्तनी में अशुद्धियाँ करते हैं उन शब्दों के अशुद्ध और शुद्ध रूप आपको बताए गए हैं, हम ध्यान से देखेंगे। पहला हम समझेंगे स्वर संबंधी अशुद्धियाँ किस प्रकार होती है, जिसे आ और आ, अ और आ संबंधी अशुद्धियाँ किस प्रकार हो जाती है। जैसे आकाश, आकाश, अगामी अशुद्ध है, शुद्ध क्या होगा? आगामी। अजमाइश, आजमाइश, अंत्याक्षरी, अंत्याक्षरी, आर्यावर्त, आर्यावर्त, अल्पिन, आल्पिन। इसलिए शुद्ध बोले, शुद्ध लिखे। कम से कम हमें हिंदी तो अपनी आनी ही चाहिए, शुद्ध बोलना और शुद्ध लिखना। नेक्स्ट हम एग्जाम्पल देखेंगे, तत्कालिक, तात्कालिक, नदान, नादान, गिरान, निरन्न।
निरान निरन्न, नाराज नाराज, प्रामाणिक प्रामाणिक, बादाम बादाम, ब्राह्मण ब्रह्मांड, भगीरथी भागीरथी। इस प्रकार और भी एग्जाम्पल दिए गए हैं, आप चाहे तो वीडियो को पॉज कर कर पूरे पढ़ लीजिएगा, क्योंकि मैं यदि एक एक कवर करवाऊंगी तो इससे वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। नेक्स्ट हम समझेंगे छोटी ई और बड़ी ई संबंधी अशुद्धियाँ, जैसे आशीर्वाद आशीर्वाद, ईद ईद, ईश्वर ईश्वर, ईसाई ईसाई, गोदावरी गोदावरी, जीरा जीरा, तीर्थ तीर्थ। इसी प्रकार पुत्री पुत्री, प्रतीक प्रतीक, प्राणी प्राणी। सिंपल सा छोटी सी अशुद्धियां हैं, इन्हें ध्यान से समझिए, क्योंकि थोड़ा सा ही अ और आ में अंतर आ गया तो वही अशुद्ध हो जाएगा, जैसे ई और ई में। आगे बढ़ते हैं, अब हम समझेंगे उ और ऊम संबंधी अशुद्धियों में, छोटा उ और बड़ा उ संबंधी अशुद्धियां, जैसे अनुदित अनुदित, उधम उद्धम, ऊष्मा ऊष्मा ऊष्मा, जरूरत जरूरत, तूफान तूफान, दूसरा दूसरा, अरुण अरुण, उत्थान उत्थान। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। ऋषि संबंधी अशुद्धियां किस प्रकार होगी? अनुग्रहित अनुग्रहित, उऋण उऋण, तृतीय तृतीय, त्रिकोण त्रिकोण, पैतृक पैतृक, ब्रिटिश ब्रिटिश। ए और अ संबंधी अशुद्धियां, act act, canteen canteen, cabinet cabinet, जैसा जैसा, टैक्स टैक्स, शनैः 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 शनैः, पैसा पैसा, चाहिए चाहिए, फैल फैल, फेंकना फेंकना। ओ और अ संबंधी अशुद्धियां, अक्षौहिणी अक्षौहिणी, अलौकिक अलौकिक, गौरव गौरव, नौकरी नौकरी।
इसी प्रकार आगे बढ़ते हैं। ड ण ट ण संबंधी अशुद्धियाँ, कन्नड़ कन्नड़, क्रीड़ा क्रीड़ा, घोड़ा घोड़ा, झाड़ू झाड़ू, लुढ़कना लुढ़कना, सीढ़ियाँ सीढ़ियाँ। ण और ना संबंधी अशुद्धियाँ, अर्चना अर्चना, खाना खाना, प्रार्थना प्रार्थना, कल्याण कल्याण, कारण कारण, कृष्ण कृष्ण, गणेश गणेश, गुण गुण। नेक्स्ट है अनुस्वार या चंद्रबिंदु संबंधी अशुद्धियाँ। अनुस्वार में आंख आंख, उंगली उंगली, उंगना उंगना, ऊंचा ऊंचा। विसर्ग संबंधी अशुद्धियाँ किस प्रकार होती है? जैसे दुश दुष्शील, दुहशील, दुख दुख, निशुल्क निःशुल्क, निस्वार्थ निःस्वार्थ, प्रातःकाल प्रातःकाल। व्यंजन संबंधी अशुद्धियाँ, छ इच्छा संबंधी अशुद्धियाँ, आकांक्षा आकांक्षा आकांक्षा, क्षत्रिय क्षत्रिय, क्षण क्षण, क्षमा क्षमा, क्षय क्षय, क्षीण क्षीण। नेक्स्ट है जा और या संबंधी अशुद्धियाँ, अयोध्या अयोध्या, जदि यदि, जम यम, जमुना यमुना। ट और न, ट और ठ संबंधी अशुद्धियाँ, प्लीज फ्रेंड्स इसे इग्नोर ना करें, ध्यान से समझें क्योंकि इन्हीं से क्वेश्चन बनते हैं। ट और ठ में देखेंगे कनिष्ठ कनिष्ठ, कुष्ठ कुष्ठ, गरिष्ठ गरिष्ठ, गोष्ठी गोष्ठी, घनिष्ठ घनिष्ठ। नेक्स्ट है पंचमाक्षर संबंधी अशुद्धियाँ, जैसे अंग अंग, अनगिनत अनगिनत, कंठ कंठ, कुंडली कुंडली, घंटे घंटे, चंचल चंचल। या संबंधी अशुद्धियाँ अंतर्ध्यान अंतर्धान, केंद्रीयकरण केंद्रीकरण, कृतक कृत्य कृत्य कृतकृत्य, अंताक्षरी अंत्याक्षरी, कवित्री कवयित्री, मानवर मान्यवर। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं और समझेंगे र और ढ संबंधी अशुद्धियाँ। उमड़ना उमड़ना, करोड़ करोड़, कराही कड़ाही, किवार किवाड़, किचर कीचड़, घबराना घबराना, टोकरी टोकरी, ब्रज ब्रज, मातृभूमि मातृभूमि, नेक्स्ट है श, श, स संबंधी अशुद्धियां, जैसे उत्कर्ष, उत्कर्ष, उत्कर्म, दुष्क्रम, निष्काम, निष्फल, परिभाषा, परिभाषा, पुष्प, पुष्प, बहिष्कार, बहिष्कार, भ्रष्ट, भ्रष्ट, अमावस्या, अमावस्या, कैलाश, कैलाश। नेक्स्ट हमने कुछ ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आंसर लिए हैं सिंपल से। अभी तो सिर्फ पाँच छः हैं, लेकिन जैसे ही हम सिलेबस कवर करवा देंगे एक एक टॉपिक एक एक वीडियो में, उसके बाद हम आपके लिए लेकर आएंगे 500 एमसीक्यूज़ की सीरीज़, जिसमें टॉपिक वाइज एमसीक्यूज़ दिए रहेंगे। आप इन्हें पढ़ने के बाद, याद करने के बाद वह वीडियो एग्ज़ाम से 8-10 दिन पहले देख लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। पहला टाइप दिया गया है कि एक ही शब्द की संभावित वर्तनियों में से शुद्ध वर्तनी का चयन करना है। जैसे उदाहरण दिया है, निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी का चयन करना है। जैसे हमने अशुद्ध दिया हुआ है अष्ट, अष्ट, अष्ट और अष्ट, तो उसमें से शुद्ध क्या है? अष्ट। नेक्स्ट है नाटक को दृश्य काव्य माना जाता है। अब दृश्य का सही रूप क्या होगा? दृश्य का दृश्य। उन्होंने चार ऑब्जेक्टिव दिए गए हैं, उन्हीं में से एक सिलेक्ट करना है। अब सेकेंड टाइप है, दिए गए विकल्पों में से शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन करना है। निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी का चयन करिए, किराया, कश्यप, किस्मत और कीर्तिमान। इसका सही आंसर होगा कीर्तिमान, क्योंकि दिए गए शब्दों में से केवल कीर्तिमान ही वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध है। किराया, कश्यप, किस्मत अशुद्ध है, जिसका शुद्ध रूप है किराया, कश्यप और किस्मत। थर्ड टाइप दिया गया है कि विकल्पों में से अशुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन करना है। जैसे निम्नलिखित में से अशुद्ध वर्तनी का चयन करेंगे, स्वयंभू, स्मृति, स्वच्छंद और स्वाति। तो इसका, इसमें से अशुद्ध निकालना है, तो जो स्मृति दिया गया है इन्होंने अशुद्ध रूप दिया गया है, इसका शुद्ध रूप होगा स्मृति। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे अब संधि। प्लीज ध्यान से समझिएगा और वीडियो पसंद आया हो तो उसे शेयर भी करते जाइएगा।
सबसे पहले आप समझेंगे दूसरा टॉपिक है संधनि। पहला क्या था? वर्तनी, दूसरा है संधि। सॉरी, संधि दो समीपवर्ती वर्णों के मेल से, दो समीपवर्ती वर्णों के मेल से जो विकार या परिवर्तन होता है वह संधि कहलाता है। संधि से पहले शब्द के अंतिम वर्ण एवं दूसरे शब्द के आदि वर्ण का मेल होता है। ये ध्यान से समझिएगा, ये इसका बेसिक है संधि का। जैसे दो समीपवर्ती पास-पास के वर्ण या अक्षर हैं कि उनको मिलाकर जो विकार होता है वह संधि कहलाता है। संधि में पहले शब्द के अंतिम, पहला जो शब्द है उसका लास्ट वाला और दूसरे शब्द के आदि यानी पहले वाले वर्ण का मेल होता है। समझेंगे हम कैसे। जैसे एग्जाम्पल हमें दिया गया है देवालय। देवालय का संधि विच्छेद कैसे होगा? देव प्लस आलय, देव प्लस आलय। आप समझ रहे होंगे, जैसे देवालय दिया है इन्होंने, देवालय, ठीक है। अब देवालय में देव प्लस आलय, देव, देव प्लस आलय, तो देवालय में देव हो गया प्लस आलय हो गया। आलय आ ये वाला जो आ की मात्रा लगी हुई है उसे अलग कर दिया गया है, देव प्लस आलय देवालय। इसी प्रकार जैसे जगन्नाथ का जगत प्लस नाथ, जगन्नाथ, जगत प्लस नाथ, जगन्नाथ। मनोयोग, मनः प्लस योग, मनोयोग। संधि के नियमों द्वारा मिले वर्णों को फिर मूल अवस्था में ले आने को संधि विच्छेद कहते हैं। संधि के नियमों द्वारा मिले वर्णों को फिर से मूल अवस्था में ले आने को संधि विच्छेद कहते हैं। जैसे एग्जाम है अर्थी, परीक्षार्थी का बनाया है इन्होंने, इसका संधि विच्छेद करना है। परीक्षार्थी, परीक्षा प्लस अर्थी। वागीश यानी वाक प्लस ईश, अंतःकरण, अंतः प्लस करण। आगे बढ़ते हैं, संधि के भेद समझेंगे। संधि के पहले वर्ण के आधार पर संधि के तीन भेद किए जाते हैं। संधि के पहले वर्ण के आधार पर, संधि के पहले वर्ण के आधार पर संधि के तीन भेद किए जाते हैं। पहले वर्ण के आधार पर संधि के तीन भेद किए जाते हैं। पहला स्वर संधि, व्यंजन संधि व विसर्ग संधि। ध्यान से समझिएगा, संधि के भेद क्या है। संधि के जो पहले वर्ण के आधार पर संधि के तीन भेद किए जाते हैं। कौन कौन से? स्वर संधि, व्यंजन संधि व विसर्ग संधि।
संधि का पहला वर्ण यदि स्वर वर्ण हो तो स्वर संधि, जैसे नव प्लस आगत, नवागत। संधि का पहला वर्ण क्या हुआ? नव। वा से जो देखेंगे हम, वा क्या है? वा वर्ण वा और आ स्वर वाला है, वा आ स्वर वाला है। संधि का पहला वर्ण यदि व्यंजन वर्ण हो तो व्यंजन संधि, जैसे वाक प्लस ईश, वागीश। तो संधि का पहला वर्ण का व्यंजन वाला वर्ण है। एवं संधि का पहला वर्ण यदि विसर्ग युक्त हो तो विसर्ग संधि, जैसे मनः प्लस रथ, मनोरथ। संधि का पहला वर्ण नह विसर्ग युक्त है होता है। उम्मीद है कहला क्लियर हुआ होगा। संधि के पहले वर्ण के आधार पर संधि के तीन भेद किए गए। कौन कौन से? स्वर संधि, व्यंजन संधि व विसर्ग संधि। स्वर संधि हम कैसे पहचानेंगे? जिसमें जो संधि विच्छेद करते हैं और पहला वाला जो वर्ण आता है उसमें यदि स्वर निकलता है आ से आह तक, ठीक है, स्वर निकलता है तो वह स्वर संधि कहलाएगी। यदि पहले वर्ण में व्यंजन निकलता है तो व्यंजन संधि कहलाएगी, व विसर्ग निकलता है तो विसर्ग संधि कहलाएगा। अब स्वर संधि डिटेल में समझते हैं। स्वर संधि क्या होता है? स्वर के बाद स्वर अर्थात दो अक्षरों के मेल से जो विकार या परिवर्तन होता है स्वर संधि कहलाता है। स्वर के बाद स्वर अर्थात दो अक्षरों के मेल से जो विकार परिवर्तन होता है स्वर संधि कहलाता है। जैसे सूर्य प्लस अस्त, सूर्यास्त, महा प्लस आत्मा, महात्मा। स्वर संधि के निम्नलिखित पांच भेद होते हैं। दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, यण संधि और अयादि संधि। स्वर संधि के पांच भेद कौन कौन से हुए? दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, यण संधि और अयादि संधि। अब नोट दिया गया है कि आ, ई, उ को दीर्घ, अ, ए, ओ को गुण, ए, ऐ, ओ को वृद्धि, या, र, ल, व को यण एवं ऐ, आय, अव, आव को अयादि, अय प्लस आदि कहते हैं। दीर्घ संधि में ह्रस्व या दीर्घ आ, ई, उ के पश्चात क्रमशः ह्रस्व या दीर्घ आ, ई, उ स्वर आए तो दोनों को मिलाकर दीर्घ आ, ई, उ हो जाते हैं। जैसे अ प्लस अ क्या बनेगा? आ, बड़ा आ बन गया। ए ए से डबल ए हुआ तो आ बन गया। धर्म प्लस अर्थ, धर्म प्लस अर्थ धर्मार्थ। स्व प्लस अर्थी स्वार्थी। देव प्लस अर्चन देवार्चन। वीर प्लस अंगना वीरांगना। मत प्लस अनुसार मतानुसार। अ प्लस आ अर्थात आ, देव, अ, देव व में से आ की ध्वनि निकल रही है, देव प्लस आलय देवालय। नव प्लस आगत नवागत। सत्य प्लस आग्रह सत्याग्रह। देव प्लस आगमन देवागमन। नेक्स्ट है, आगे बढ़ते हैं। अ, आ प्लस अ क्या बनेगा? आ। परीक्षा, परीक्षा शा में बड़ा निकल रहा, प्लस अर्थी, परीक्षार्थी का संधि विच्छेद क्या हुआ? परीक्षा प्लस अर्थी, तो परीक्षा आ बड़ा और अर्थी यानी छोटा, तो इससे मिलकर क्या बनेगा? आ, परीक्षार्थी। सीमा प्लस अंत सीमांत। दिशा प्लस अंतर दिशांतर। रेखा प्लस अंश रेखांश। इसी प्रकार बड़ा फिर बड़ा मिलकर क्या बनेगा? बड़ा आ ही बनेगा। जैसे कि हमको एग्जाम्पल दिया गया है महात्मा का। महात्मा का संधि विच्छेद करेंगे तो महा प्लस आत्मा, महा, महा में भी बड़ा निकल रहा और आत्मा, आत्मा में भी बड़ा आ, महात्मा, तो क्या बनेगा? बड़ा बन जाएगा। विद्या प्लस आलय विद्यालय। वार्ता प्लस आलाप वार्तालाप। महा प्लस आनंद महानंद। इसी प्रकार छोटी ई प्लस छोटी ई मिलकर बड़ी ई बनता है। जैसे कि अतीव, अति का अति प्लस ईव, अति प्लस ईव अतीव। कुविंद्र यानी कुवि प्लस इंद्र। आगे बढ़ते हैं, छोटी ई और बड़ी ई मिलकर बड़ी ई बनते हैं। जैसे गिरी प्लस ईश गिरीश, परि प्लस ईक्षा परीक्षा, मुनि प्लस ईश्वर मुनीश्वर।
बड़ी ई प्लस छोटी ई मिलकर बड़ी ई बनते हैं। मही प्लस इंद्र महेंद्र, योगी प्लस इंद्र योगींद्र। इसी प्रकार बड़ी ई प्लस बड़ी ई मिलकर बड़ी बनते हैं, जैसे रजनी प्लस ईश रजनीश, योगी प्लस ईश्वर योगीश्वर। छोटा ऊ प्लस छोटा ऊ मिलकर बड़ा ऊ बनता है, जैसे भानु प्लस उदय भानुदय, विधु प्लस उदय विधुदय, गुरु प्लस उपदेश गुरुपदेश, लघु प्लस उत्तर लघुत्तर। छोटा ऊ और बड़ा ऊ मिलकर बड़ा ऊ बनता है, जैसे लघु प्लस ऊर्मी लघुर्मी, धातु प्लस ऊष्मा धातुष्मा। बड़ा ऊ प्लस छोटा ऊ मिलकर बड़ा ऊ बनता है। वधु प्लस उत्सव वधुत्सव, भू प्लस उत्सर्ग भूत्सर्ग। बड़ा ऊ प्लस बड़ा ऊ मिलकर बड़ा ऊ बनता है, जैसे सरयू प्लस ऊर्मी सरयूर्मी, भू प्लस ऊष्मा भूष्मा। अब बात करते हैं गुण संधि की। यदि आ छोटा आ और बड़ा आ के बाद छोटी ई या बड़ी ई, छोटा ऊ या बड़ा ऊ और ऋषि स्वर आए तो दोनों के मिलने से क्रमशः ए, ओ और अर हो जाते हैं। एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे छोटा आ और छोटी ई मिलकर ए बनते हैं, जैसे नर प्लस इंद्र नरेंद्र, सुर प्लस इंद्र सुरेंद्र, पुष्प प्लस इंद्र पुष्पेंद्र, सत्य प्लस इंद्र सत्येंद्र। आ प्लस छोटी ई, आ प्लस बड़ी ई मिलकर ए बनते हैं, जैसे नर प्लस ईश नरेश, परम प्लस ईश्वर परमेश्वर। इसी प्रकार बड़ा आ और छोटी ई मिलकर ए बनते हैं, जैसे रमा प्लस इंद्र रमेंद्र, महा प्लस इंद्र महेंद्र, यथा प्लस ईष्ट यथेष्ट। बड़ा आ प्लस बड़ी ई मिलकर ए बनते हैं। महा प्लस ईश महेश, उमा प्लस ईश उमेश, राका प्लस ईश राकेश। छोटा आ प्लस छोटा ऊ मिलकर ओ बनते हैं। वीर प्लस उचित वीरोचित, मानव प्लस उचित मानवोचित, पर प्लस उपकार परोपकार। इसी प्रकार छोटा आ प्लस बड़ा ऊ मिलकर ओ बनता है। सूर्य प्लस ऊर्जा सूर्योर्जा, नव प्लस उड़ा नवोड़ा, जल प्लस ऊर्मी जलोर्मी। बड़ा आ प्लस छोटा ऊ मिलकर औ बनते हैं, जैसे महा प्लस उदय महोदय, महा प्लस उत्सव महोत्सव, महा प्लस उष्ण महोष्ण बनते हैं। संधि विच्छेद करना आना हमें बहुत जरूरी, उसके बाद ही हम ये समझ पाएंगे कि क्या मिलकर क्या बनता है। और ये फॉर्मूले हैं, आप इनको एक कॉपी में लिखते जाइएगा। जैसे कि आ प्लस ऊ मिलकर ओ बन रहा है, बड़ा आ प्लस बड़ा ऊ मिलकर ओ बन रहे हैं, ये लिखिए और उसकी प्रैक्टिस कीजिए, तभी आपको याद हो पाएंगे। आगे बढ़ते हैं, समझते हैं बड़ा प्लस बड़ा ऊ मिलकर ओ बना, जैसे दया प्लस उर्मी दयोर्मी, महा प्लस ऊर्जा महोर्जा, महा प्लस उर्मी महोर्मी, महा प्लस ऊष्मा महोष्मा। इसी प्रकार छोटा आ और ऋषि क्या बनते? अर। देव प्लस ऋषि देवर्षि, सप्त प्लस ऋषि सप्तऋषि, राज प्लस ऋषि राजश्री। इसी प्रकार आगे बढ़ते हैं, बड़ा आ प्लस ऋषि मिलकर अर बनता है, महा प्लस ऋषि महर्षि। आगे बढ़ते हैं वृद्धि संधि की ओर। तीसरी संधि है हमारी वृद्धि संधि। आ या बड़ा के बाद ए या अ आए तो दोनों के मेल से ए हो जाता है, तथा आ और आ के पश्चात औ या औ आए तो दोनों के मेल से औ हो जाता है। जैसे आ प्लस ए से आय बना एक एक, ठीक है, एक एक। लोक प्लस एषणा लोकेषणा, आ प्लस ए से ए बना मत प्लस ऐक्य, आ प्लस ए से ए बना सदा प्लस एव सदैव, आ प्लस ए से ए बना महा प्लस ऐश्वर महेश्वर। फ्रेंड्स, बहुत मेहनत लगती है इतने इम्पोर्टेंट नोट्स बनाने में, ढूंढने में, इसलिए आप ध्यान से पढ़िएगा और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही लीजिएगा, इतना तो आप कर ही सकते हैं, और अधिक से अधिक शेयर कर दीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। ए प्लस आर मिलके क्या बनेगा? आय। ने प्लस अक नायक। ए प्लस ई से आय, ने प्लस ई का नायिका। ओ प्लस आ से अव, पो प्लस अन पवन, भो प्लस अन भवन। ओ प्लस ई से अवि, पो प्लस इत्र पवित्र। ओ प्लस ई से अवि, गो प्लस ईश गवीश। ओ प्लस अ आव, पो प्लस अन पावन। ओ प्लस ई से आवी, नो प्लस एक नाविक। औ प्लस उ से आवु, भो प्लस उक भावुक। विशेष क्या है? इस संधि का प्रयोग संस्कृत में होता है। इन शब्दों को हिंदी में संधि युक्त नहीं माना जाता है। ये शब्द केवल व्यवहृत माने जाते हैं। हिंदी में इन शब्दों की गिनती रूढ़ शब्दों से होती है। नेक्स्ट हम हम समझेंगे व्यंजन संधि को।
व्यंजन संधि की यदि बात करें तो व्यंजन के बाद स्वर या व्यंजन आने से जो परिवर्तन होता है उसे व्यंजन संधि कहते हैं। जैसे वाक प्लस ईश वागीश और सत प्लस जन सज्जन, उत प्लस हार उद्धार। व्यंजन का शुद्ध रूप हल वाला रूप जैसे कि क ख ग होता है। व्यंजन संधि के नियम कुछ इस प्रकार हैं, जैसे कि वर्ग के पहले वर्ण का तीसरे वर्ण में परिवर्तन, किसी वर्ण के पहले वर्ण का चा टा ता पा का मेल किसी स्वर अथवा किसी वर्ग के तीसरे वर्ण जैसे ग ज ड़ द ब या चौथे वर्ण घ झ ण ध भ अथवा अंतः स्थ व्यंजन या र व के किसी वर्ण से होने पर वर्ण का वर्ग का पहला वर्ण आप अपने ही वर्ग के तीसरे वर्ण ग ज ड द ब में परिवर्तन हो जाता है। जैसे ग का ग होना, द्युक प्लस गज दिग्गज, चा का जा होना, अज प्लस अंत अजंत, टा का डा होना, षट प्लस आनंद षडानंद, ता का दा होना, भगवत भजन भगवत भजन, पा का बा होना, अब प्लस जा अब्ज। दूसरा नियम है वर्ण के पहले वर्ण का पांचवें वर्ण में परिवर्तन। यदि किसी वर्ण के पहले वर्ण का मेल किसी अनुनासिक वर्ण केवल ना मा से होता है तो उसके स्थान पर किसी वर्ण का पांचवा वर्ण हो जाता है। जैसे कि क का ण होना, वाक प्लस मय वाग्मय, टा का ण होना, षट प्लस मुख षटमुख, ता का ना होना, उत प्लस मत उन्मत। उसी प्रकार छ संबंधी नियम, किसी भी ह्रस्व स्वर या आ का मेल छा से होने पर छा से पहले चा जोड़ दिया जाता है। जैसे स्व प्लस छंद स्वछंद, परि प्लस छेद परिच्छेद, अनु प्लस छेद अनुच्छेद, वी प्लस छेद विच्छेद। ता संबंधी नियम, ता के बाद यदि चा छा हो तो ता का चा हो जाता है। जैसे कि उत प्लस चारण उच्चारण, उत प्लस चरित उच्चारित और जगत प्लस छाया जगत छाया, सत प्लस चरित्र सच्चरित्र। ता के बाद यदि जा झ हो तो ता जा में बदल जाता है। जैसे सत प्लस जन सज्जन, जगत प्लस जननी जगत जननी। उसी प्रकार ता के बाद यदि टा ड़ा हो तो त क्रमशः टा णा में बदल जाता है। जैसे वृहत प्लस टीका, बृहट्टिका, उत प्लस डयन उड्डयन। ता के बाद यदि ला हो तो ता ला में बदल जाता है, जैसे उत प्लस लास उस उल्लास, तत् प्लस लीन तल्लीन, उत प्लस लेख उल्लेख। उसी प्रकार ता के बाद यदि श हो तो ता का चा और श का छ हो जाता है, जैसे उत प्लस श्वास उच्छ्वास, सत प्लस शास्त्र सच्छास्त्र। ता के बाद यदि हा हो तो ता के स्थान पर दा और हा के स्थान पर धा हो जाता है, जैसे तत् प्लस हित तत्थित, उत प्लस हार उद्धार, उत प्लस हत उद्धत। उसी प्रकार आगे बढ़ते हैं। पांचवा नियम है ना संबंधी नियम। यदि ऋषि रा शा के बाद ना व्यंजन आता है तो ना का णा हो जाता है, जैसे कि परि प्लस नाम परिणाम, प्रा प्लस मान प्रमाण, राम प्लस अयन रामायण, भूष प्लस अन भूषण। माँ संबंधी नियम इस प्रकार है। माँ का मेल का से माँ तक के किसी भी व्यंजन वर्ग से होने पर माँ उसी वर्ग के पंचमाक्षर अनुस्वार में बदल जाता है, जैसे सम प्लस कलन संकलन, सम प्लस गति संगति, सम प्लस चय संचय, परम प्लस तु परंतु। उसी प्रकार माँ का मेल यदि या रा ला वा शा से शाह से होता है तो माँ सदैव अनुसार ही होता है, जैसे कि सम प्लस योग संयोग, सम प्लस रक्षक संरक्षक, सम प्लस लाभ संलाप। उसी प्रकार माँ के बाद माँ आने पर कोई परिवर्तन नहीं होता है, जैसे सम प्लस मान सम्मान, सम प्लस मति सन्मति। विशेष है आजकल सुविधा के लिए पंचमाक्षर के स्थान पर प्रायः अनुस्वार का ही प्रयोग होता है। सा संबंधी नियम इस प्रकार है। सा से पहले आ या बड़ा आ से भिन्न स्वर हो तो सा का शा हो जाता है, जैसे वी प्लस सम विषम और वी प्लस साध विषाद और सु प्लस समा सुषमा। नेक्स्ट हम देखेंगे विसर्ग संधि के बारे में। विसर्ग संधि के बाद स्वर या व्यंजन आने पर विसर्ग में जो विकार होता है उसे विसर्ग संधि कहते हैं। विसर्ग संधि क्या होता है? विसर्ग के बाद स्वर या व्यंजन आने पर विसर्ग में जो विकार होता है उसे विसर्ग संधि कहते हैं। जैसे निह प्लस आहार निराहार, दुह प्लस आशा दुराशा, तपः प्लस भूमि तपोभूमि, मनः प्लस योग मनोयोग। उसी प्रकार विसर्ग संधि के प्रमुख नियम इस प्रकार है। पहला, विसर्ग का ओ हो जाता है।
यदि विसर्ग के पहले आ और बाद में आ अथवा प्रत्येक वर्ग का तीसरा चौथा पांचवा वर्ण अथवा या रा ला वा हा हो तो विसर्ग का ओ हो जाता है। जैसे मनः प्लस अनुकूल मनोनुकूल, अधः प्लस गति अधोगति, तपः प्लस बल तपोबल, वयः प्लस वृद्ध वयोवृद्ध, तपः प्लस भूमि तपोभूमि। क्लियर? सेकंड एग्जाम्पल है विसर्ग का रा हो जाता है। यदि विसर्ग के पहले आ या बड़ा आ को छोड़कर कोई दूसरा स्वर हो और बाद में आ उ औ या तीसरा चौथा पांचवा वर्ण या या रा ला वा में से कोई हो तो विसर्ग का रा हो जाता है। जैसे निह प्लस आशा निराशा, निह प्लस धन निर्धन, निह प्लस बल निर्बल, निह प्लस जन निर्जन। उसी प्रकार विसर्ग का शा हो जाता है। यदि विसर्ग के पहले कोई स्वर हो तो और बाद में चा छा और शा हो तो विसर्ग का शा हो जाता है। जैसे निह प्लस चित्त निश्चिंत, निह प्लस छल निश्चल, दुह प्लस शासन दुशासन, दुह प्लस चरित्र दुश्चरित्र। उसी प्रकार विसर्ग का पा हो जाता है। विसर्ग के पहले ई उ और बाद में का खा टा ठा पा फा में से कोई वर्ण हो तो विसर्ग का शा हो जाता है। जैसे निह प्लस कपट निष्कपट, निह प्लस कंटक निष्कंटक, धनु प्लस टंकार धनुष्टकार, निह प्लस ठूर निष्ठूर। अपवाद क्या है? दुह प्लस ख दुख। विसर्ग का सा हो जाता है। विसर्ग के बाद यदि ता या था हो तो विसर्ग सा हो जाता है। जैसे नमः प्लस ते नमस्ते, मनः प्लस ताप मनस्ताप। उसी प्रकार विसर्ग का लोप हो जाता है। यदि विसर्ग के बाद छा हो तो विसर्ग लुप्त हो जाता है और चा का आगम हो जाता है। जैसे अनु प्लस छेद अनुच्छेद। यदि विसर्ग के बाद रा हो तो विसर्ग लुप्त हो जाता है और उसके पहले का स्वर्ग दीर्घ हो जाता है। जैसे निह प्लस रोग निरोग। यदि विसर्ग से पहले आ या आ हो और विसर्ग के बाद कोई भिन्न स्वर हो तो विसर्ग का लोप हो जाता है। जैसे अंतः प्लस एव अतएव। उसी प्रकार आगे बढ़ते हैं। विसर्ग में परिवर्तन ना होना। यदि विसर्ग के पूर्व आ हो तथा बाद में का पा या पा हो तो विसर्ग में परिवर्तन नहीं होता है। जैसे प्रातः प्लस काल प्रातः काल, अंतः प्लस करण अंतःकरण। अपवाद है नमः एवं पुरः में विसर्ग का सा हो जाता है। जैसे नमः प्लस कार नमस्कार, पुरः प्लस कार पुरस्कार। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हिंदी की कुछ विशेष संधियां।
संस्कृत की संधियों के अतिरिक्त हिंदी की कुछ विशेष संधियां हैं और इनके नियम अभी तक स्पष्ट नहीं हैं, तथापि कुछ का परिचय इस प्रकार है। जैसे बड़ा आ का आ हो जाना, जैसे आम प्लस चूर अमचूर, हाथ प्लस कड़ी हथकड़ी। छोटी और बड़ी ई के स्थान पर ए हो जाता है। शक्ति प्लस आ शक्तियाँ, देवी प्लस आ देवियाँ। बड़ी ई उ का क्रम से छोटी ई और छोटा उ हो जाना। नदी प्लस आ नदियाँ, वधु प्लस ए वधुएं। हा का भा हो जाना। जब, तब, कब, सब, अब आदि शब्दों के पीछे ही आने पर ही के हा का भा हो जाता है। जैसे जब प्लस ही जब ही, कब प्लस ही कभी। उसी प्रकार हा का लोप, कभी कभी कुछ शब्दों के संधि होने पर किसी एक ध्वनि का लोप हो जाता है। जैसे ही में हा का लोप हो जाता है, जैसे यह प्लस ही यही, किस प्लस ही किसी। उसी प्रकार आगे बढ़ते हैं, कभी कभी दोनों ध्वनियों में भी लोप हो जाता है। पहले शब्द से आ स्वर तथा दूसरे शब्द से हा व्यंजन का लोप होता है और अनुनासिकता दूसरे शब्द स्वर पर पहुंच जाती है। जैसे वहाँ प्लस ही वही, कहाँ प्लस ही कहीं। नेक्स्ट हम देखेंगे संधि विच्छेद को। विशेष है नीचे सारणी में किसी शब्द जैसे कि नवंकुर में आ चिन्ह का प्रयोग किया गया है जो लुप्त आकार का चिन्ह है। आ आ ई। अंतःकरण अंतःकरण, अंतःपुर अंतः प्लस पुर, अन्वय अनु प्लस अय, अन्वेषण अनु प्लस एषण, अन्वेषण अन्वेषक अनु प्लस एषक। इत स्थितः इत प्लस ततः। का वर्ण की, की बात करें तो कंठोष्ठय कंठ प्लस ओष्ठय, कपिलेश्वर कपिल प्लस ईश्वर। थर्ड टॉपिक हमें दिया गया है हिंदी के पटवारी के सिलेबस में पर्यायवाची। अब हम समझेंगे पर्यायवाची शब्द के बारे में। छोटा, बड़ा और ई, अंग, अंश, अवयव, हिस्सा, भाग। पहले हम देखेंगे आ आ ई के पर्यायवाची। जैसे कि अंग, अंग का पर्यायवाची क्या हो जाएगा? अंश, अवयव, हिस्सा, भाग। अंधकार का सम, सम, तमीशा और तिमिर, ध्वांत। अग्नि का पावक, ज्वाला, अनल, दहन। अनुपम का अनूर्ण, अपूर्ण, अद्वितीय, अद्भुत, अतुल, अनोखा। अन्वेषण का अनुसंधान, खोज, गवेषण, जांच, छानबीन, पूछताछ। अभिमान का अस्मिता, अहम, अहंकार, अहम भाव, अहमन्यता, आत्मश्लाघा, गर्व, घमंड, दर्प, दंभ, मद, मान, मिथ्याभिमान। अमृत का सोम, सुधा, अमेय, पीयूष और मधु, अमेय, सुरभोग। अरण्य का जंगल, वन, कानन, अटवी, कांतार, विपिन। अश्व का तुरंग, हय, घोड़ा, घोटक, बाजी, सैंधव। असुर का दनुज, दानव, दैत्य, राक्षस, तमिचर, निशाचर, निशीचर। उसी प्रकार अनी का दिया है आंख का। आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए या वीडियो को पॉज कर कर देख लीजिएगा। इतना करवाएंगे तो वीडियो कम से कम चार पाँच घंटे का होने वाला है। ध्यान से आप देखते जाइए। फिर का वर्ग के दिए गए हैं, आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। चा वर्ग, आगे बढ़ते हैं और देखेंगे। श श साहा। एक बार, एक दो बार इन्हें पढ़ लीजिएगा तो कहीं ना कहीं माइंड में क्लिक रहेगा। जैसे हिमांशु का क्या है, हिमकर, निशाकर, शपानाथ, चंद्रमा, चंद्र, निष्पति। हंस का कलकंठ, मराल, सीप पक्ष, मानसोक। हृदय का उर, छाती, वक्ष, हिया हिया। अब पर्यायवाची होगा। नेक्स्ट आए हैं विलोम शब्द। विलोम शब्द की यदि बात करें तो पहले आ और आ का दिया है, जैसे अतिथि, आतिथ्य, अदोष, सदोष, अग्रज, अनुज, अनाथ, सनाथ, अल्पायु, दीर्घायु, अनुरक्ति, विरक्ति, अराग, सुराग, अल्पज्ञ, बहुज्ञ, अस्वस्थ, स्वस्थ, अगला, पिछला, अंत आदि, अनुलोम, प्रतिलोम, अवनी, अंबर। उसी प्रकार अवन, प्रवर। इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए या वीडियो को पॉज कर कर आप आराम से पूरा पढ़ लीजिएगा। मैं आपको धीरे धीरे क्योंकि इतना पढ़ेंगे तो वीडियो तीन चार घंटे का हो जाएगा और इतना आप देख नहीं पाएंगे। ये नोट्स बहुत मेहनत से निकाले हैं, बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं, आप ध्यान से कंप्लीट कर लीजिएगा। जो छोड़ दिया है उसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, रट लीजिएगा इन चीज़ों को। अब नेक्स्ट है अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, ये भी हमें टॉपिक दिया गया है, पटवारी के हिंदी के सिलेबस का टॉपिक है ये। अनेक शब्दों के लिए एक शब्द बताना है जिसकी कल्पना ना की जा सके अकल्पनीय, जो कहा ना जा सके अकथनीय, हाथी को हाँकने का लोहे का हुक अंकुश, जो खोया ना जा सके अखाद्य, जिसका जन्म पहले हुआ हो अग्रज, आगे का विचार करने वाला अग्रसोची, जो सबके आगे रहता हो अग्रणी, जिसका ज्ञान इंद्रियों के द्वारा ना हो अगोचर, जो नेत्रों से दिखाई ना दे अगोचर, जो इंद्रियों से परे हो अगोचर, समाचार पत्र का मुख्य संपादकीय लेख अग्रलेख, और जो खाली ना जाए अचूक, जो अपने स्थान या स्थिति से अलग ना किया जा सके अच्युत, जिसकी चिंता नहीं हो सकती अचिंत, जो छूने योग्य ना हो अछूत, जो छुआ ना गया हो अछूता, जो बूढ़ा ना हो अजर, जिसका कोई शत्रु उत्पन्न ना हुआ हो अजात शत्रु, जिसे जीता ना जा सके अज्ञेय, जो ना जाना गया हो अज्ञात, जो कुछ नहीं जानता हो अज्ञ, जिसके कुल का पता ज्ञात ना हो अज्ञात कुल, जिस हंसी से अट्टालिका तक हिल जाए अट्टहास, जो अपनी बात से ना टले अटल, ना टूटने वाला अटूट, जो अपनी जगह से ना डिगे अडिग, आदत का व्यापार करने वाले आड़तिया, पदार्थ का सबसे छोटा इंद्रिय ग्राह्य विभाग या मात्रा अणु, सीमा का अनुचित उल्लंघन अतिक्रमण, जिसकी आने की तिथि ज्ञात ना हो अतिथि, जिस किसी कथा के अंतर्गत आने वाले दूसरी कथा अंतः कथा, जो सबके मन की जानता हो अंतर्यामी, आवश्यकता से अधिक वर्षा अतिवृष्टि, किसी बात या कथन को बड़ा चढ़ाकर कहना अतिशयोक्ति, जो बीत गया है अतीत, इंद्रियों की पहुंच से बाहर अतीन्द्रिय, जिसकी तुलना ना की जा सके अतुलनीय, जो दबाया ना जा सके अदम्य, जो देखा ना जा सके अदृश्य, जिसके समान दूसरा ना हो अद्वितीय, जो देखने योग्य ना हो अदर्शनीय। आगे बढ़ते हैं, जो पहले ना देखा गया हो अदृष्ट पूर्व, धर्म या शास्त्र के विरुद्ध कार्य अधर्म, अधिकार का या कब्जे में आया हुआ अधिकृत, सर्वाधिकार संपन्न शासक या अधिकारी अधिनायक, विधानमंडल द्वारा पारित या स्वीकृत नियम अधिनियम, कर या शुल्क का वह अंश जो किसी कारणवश अधिक से अधिक लिया जाता है अधिभार। वह पत्र जिसमें किसी को कोई काम करने का अधिकार दिया जाए अधिपत्र। किसी पक्ष का समर्थन करने वाला अधिवक्ता अधिवक्ता और वास्तविक मूल्य से अधिक लिया जाने वाला शुल्क अधिशुल्क। सरकार द्वारा प्रकाशित या सरकारी बजट में सब छपी सूचना अधिसूचना। किसी कार्यालय या विभाग का वह अधिकारी जो अपने अधीन कार्य करने वाले कर्मचारियों की निगरानी रखे। अधीक्षक। किसी सभा संस्था का प्रधान अध्यक्ष। किसी की ओर मुख किए हुए अधोमुख राज्य के अधिपति द्वारा जारी किया गया वो आधिकारिक आदेश जो किसी विशेष समय तक ही लागू हो अध्यादेश। वह स्त्री जिसका पति दूसरा विवाह कर ले अर्धगुणा और अन्य में संबंध अन्य से संबंध ना रखने वाला अनन्य जिसका कोई दूसरा उपाय ना हो अनन्योपाय जिसका स्वामी ना हो अनाथ जिसका आदर ना किया गया हो अनादृत। दूसरों के गुणों से में दोष ढूंढने की वृत्ति का ना होना अनसुया जिसका वचन द्वारा वर्णन ना किया जा सके अनिवर्चनीय जिसका निवारण ना किया जा सके अनिवार्य बिना पलक गिराए हुए अनिमेष जिसका उच्चारण ना किया जा सके अनुच्चरित जो परीक्षा में उत्तीर्ण ना हुआ हो अनुत्तीर्ण किसी कार्य के लिए दिए जाने वाले सहायता अनुदान जिसकी उपमा ना दी जा सके अनुपम जिसका अनुभव किया गया हो अनुभूत। किसी मत या प्रस्ताव का समर्थन करने की क्रिया अनुमोदन किसी व्यक्ति या सिद्धांत का समर्थन करने वाला अनुयायी। एक भाषा को लिखी हुई बात को दूसरी भाषा में लिखना या कहना अनुवाद। परंपरा से चली आई हुई बात उक्ति या कला अनुश्रुति जिसका मन किसी दूसरे ओर हो। अन्य मनस्क अनमना जिसका कोई निश्चित घर ना हो अनिकेत नीचे की ओर लाना या खींचना अपकर्ष जो पहले पढ़ा ना गया हो अपठित दोपहर के बाद का समय अपराह्न। आगे इसी प्रकार और भी दिए गए हैं, आप इनको पढ़ लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसका स्क्रीनशॉट लेते जाइए। क्योंकि इतना पूरा पढ़ेंगे तो इतने में वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा।
उम्मीद है आप लोगों ने इसे पॉज कर कर देख लिया होगा या फिर स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे। ये बिल्कुल पढ़ के जाइएगा, ऐसा मौका बार बार नहीं आता है। लास्ट टाइम पटवारी की वैकेंसी 2017 में आई थी, इसलिए मौका मिला है तो फ़ायदा ले लीजिए, लेते जाइएगा। नेक्स्ट टॉपिक आ गया है वाक्य शुद्धि का। वाक्य भाषा की अत्यंत महत्वपूर्ण इकाई होती है, अतएव परिष्कृत भाषा के लिए वाक्य शुद्धि का ज्ञान आवश्यक है। वाक्य रचना में संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, अवयव से संबंधित या अन्य प्रकार की अशुद्धियां हो सकती है। किसी को आधार बनाकर परीक्षा में प्रश्न पूछे जाते हैं। नीचे कुछ उदाहरण दिए गए हैं। प्रत्येक वाक्य में रंगीन अक्षरों में छपे शब्द अशुद्ध हैं, जिनका शुद्ध रूप कोष्ठक में दिया गया है। अब हम यही देखेंगे, जैसे संज्ञा संबंधी अशुद्धियां, जैसे हिंदी के प्रचार में आज भी बड़े-बड़े संकट हैं, तो इसका शुद्ध रूप क्या हो जाएगा? बड़ी-बड़ी बाधाएं हैं। सीता ने गीत की दो चार लड़ियां गाई, कड़ियां। पतिव्रता नारी को छूने का उत्साह कौन करेगा? साहस। कृषि हमारी व्यवस्था की रीढ़ है का आधार। प्रेम करना तलवार की नोक पर चलना है, धार पर। नगर की सारी जनसंख्या भूखी है जनता से, वह मेरे शब्दों पर ध्यान नहीं देता, मेरी बात पर। जिसकी लाठी उसकी भैंस वाली कथा चरितार्थ होती है, कहावत। इसी प्रकार आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नेक्स्ट है सर्वनाम संबंधी अशुद्धियां। मेरे से मत पूछो, मुझसे मत पूछो, शुद्ध बोलो हिंदी, शुद्ध लिखो। विशेषण संबंधी अशुद्धियां, उसे भारी प्यास लगी है, उसे बहुत प्यास लगी है। क्रिया संबंधी अशुद्धियां, वह कुर्ता डालकर गया, पहनकर, पगड़ी ओढ़कर जाओ आओ, बांधकर। अवयव संबंधी अशुद्धियां, यद्यपि वह बीमार था परंतु वह स्कूल गया, तथापि। आप इनके भी स्क्रीनशॉट लेते जाइए।
कर्मवान व्यक्ति को सफलता अवश्य मिलती है। कर्मवीर शब्द ज्ञान संबंधी अशुद्धियाँ थी ये, कर्मवीर व्यक्ति को सफलता अवश्य मिलती है। नेक्स्ट टॉपिक आ चुका है मुहावरे। मुहावरे अरबी भाषा का शब्द है जिसका अर्थ है बातचीत करना या उत्तर देना। नेक्स्ट टॉपिक है अब हमारा मुहावरे। मुहावरा अरबी भाषा का शब्द है जिसका शब्द, जिसका अर्थ है बातचीत करना या उत्तर देना। मुहावरा क्या है? अरबी भाषा का शब्द है जिसका अर्थ है बातचीत करना या उत्तर देना। हिंदी में मुहावरा को वाग्धारा कहते हैं। क्या कहते हैं? वाग्धारा कहते हैं, किंतु यह अधिक प्रचलित नहीं है। जब कोई वाक्यांश अपने सामान्य अर्थ को छोड़कर, जब कोई वाक्यांश अपने सामान्य अर्थ को छोड़कर विशेष अर्थ में रूढ़ हो जाता है तो मुहावरा कहलाता है। क्लियर? उदाहरण है श्री गणेश करना का अर्थ है शुरू करना। ईद का चांद होना का अर्थ है बहुत दिनों बाद दिखाई देना। चार चांद लगाना का अर्थ है प्रतिष्ठा बढ़ाना। अंग संबंधी मुहावरे कुछ इस प्रकार हैं, जैसे अंगूठा चूमना, खुशामद करना, अंगूठा दिखाना, देने से इनकार करना, अंगूठा नचाना, चिढ़ाना, आंसू पोंछना, धीरज बंधाना, आंसू बहाना, खूब रोना, आंसू पी जाना, दुख को छिपा लेना, आंख उठाना, हानि पहुंचाने की दृष्टि से देखना, आंखें चार होना, देखा देखी होना, आंखें ठंडी होना, इच्छा पूरी होना, आंख दिखाना, क्रोध प्रकट करना, आंखों पर बिठाना, आदर करना, आंखें फेरना, नजर बदलना, आंखें बिछाना, बेसब्री से प्रतीक्षा करना, आंख भराना, आंसू आना, आंखों में धूल डालना, धोखा देना, आंखें लड़ना, देखा देखी होना, प्रेम होना, आंखें लाल करना, क्रोध की नज़र से देखना, आंखें थकना, प्रतीक्षा में निराश होना, आंखों में चर्बी छाना, घमंडी होना, आंखों में खटकना, बुरा लगना, आंखें नीली पीली करना, नाराज होना, आंख का अंधा, गांठ का पूरा, मूर्ख धनवान, आंखों की किरकिरी होना, शत्रु होना, आंखों का प्यारा या पुतले होना, बहुत प्यारा होना, आंखों का पानी ढल जाना, लज्जा रहित हो जाना, आंखें सेकना, किसी की सुंदरता देख आंखें जुड़ाना।
आंखें खुलना, सजग होना। आंखें आना, आंख में एक प्रकार की बीमारी होना। आंखें चुराना, सामने आने से परहेज करना। आंखें गड़ाना, दिल लगाना, इच्छा करना। आंखों में गड़ना, अत्यंत अप्रिय होना। आंख फड़कना, सगुन उचरना। आंखें लगना, प्रेम करना, जरा सी नींद आना। आंख मारना, इशारा करना। आंख रखना, ध्यान रखना। आंख में पानी रखना, मुरोवत रखना। नेक्स्ट है उंगली उठना, निंदा होना। उंगली पकड़ते पहुंचा पकड़ना। थोड़ा सा सहारा पाकर अधिक के लिए उत्साहित होना। कानों में उंगली देना, किसी बात को सुनने की चेष्टा करना करना। पांचों उंगलियां घी में होना, सब प्रकार से लाभ ही लाभ। सीधी उंगली से घी ना निकलना, भलमनसाहत से काम ना होना। ओठ चाटना, स्वाद की इच्छा रखना। ओठ मलना, दंड देना। ओठ चबाना, क्रोध करना। ओठ सूखना, प्यास लगना। कलेजे से लगाना, प्यार करना, छाती से चिपका लेना। कलेजा कांपना, डरना। कलेजा थाम कर रह जाना, अफसोस कर रह जाना। कलेजा निकाल कर रख देना, अति प्रिय वस्तु अर्पित कर देना। कलेजा ठंडा होना, संतोष होना। कान उमेटना, शपथ लेना। कान खोलना, सावधान करना। कान देना, ध्यान देना। कान पर जूना रेंगना, बेखबर रहना। कानों में तेल डालकर बैठ जाना, बात सुनकर भी ध्यान न देना। कान पकड़ना, प्रतिज्ञा करना। कान भरना, निंदा करना। कानों कान खबर होना, बात फैलना। कान फूकना, चेला बनाना, गुरु मंत्र देना। कान काटना, बढ़कर काम करना। कान खड़े होना, होशियार होना। खून खोलना, गुस्सा चढ़ना। खून सूखना, अधिक डर जाना। खून सवार होना, किसी को मार डालने के लिए तैयार होना। खून पीना, मार डालना, सताना। खून सफ़ेद हो जाना, बहुत डर जाना। गाल फुलाना, रूठना। गाल बजाना, डिंग मारना। काल के गाल में जाना, मृत्यु के मुंह में पड़ना। गर्दन उठाना, प्रतिवाद करना। गर्दन पर सवार होना, पीछा ना छोड़ना। गर्दन पर छुरी फोड़ना, अत्याचार करना। दांत काटी रोटी, गहरी दोस्ती। दांत खट्टे करना, पस्त करना। दांतों तले उंगली दबाना, दंग रह जाना। तालू में दांत जमना, बुरे दिन आना। दांत दिखाना, हार मानना। लाचारी प्रकट करना, दांत जमाना। अधिकार पाने के लिए दृढ़ता दिखाना, दांत गड़ाना। किसी वस्तु को पाने के लिए गहरी चाह करना, दांत गिनना, उम्र बताना।
नाक कटना, इज्जत जाना, नाक काटना, इज्जत नष्ट करना, नाक का बाल होना, प्रिय होना, नाक को चने चबाना, चबवाना, खूब तंग करना, नाक पर मक्खी ना बैठने देना, खरे स्वभाव का होना, नाक में दम करना, तंग करना, नाक रखना, प्रतिष्ठा रखना, नाक रगड़ना, मिन्नत करना, नाक में दम आना, तंग होना, मुंह खुलना, उद्दंडतापूर्वक बातें करना, बोलने का साहस होना, मुंह देना या डालना, किसी पशु का मुंह डालना, मुंह बंद होना, चुप होना, मुंह में पानी भराना, ललचना, मुंह में लार टपकना, बहुत लालची होना, मुंह काला होना, कलंक या दोष लगना, मुंह धो रखना, आशा ना रखना, व्यंग, मुंह पर या चेहरे पर हवाई उड़ना, घबराना, मुंह फट हो जाना, निर्लज हो जाना, मुंह फुलाना, रूठ जाना, मुंह बनाना, असंतुष्ट होना, मुंह मोड़ना, ध्यान ना देना, मुंह लगाना, सिर चढ़ाना, मुंह रखना, लिहाज रखना, मुंह देखी करना, पक्षपात करना, मुंह चुराना, संकोच करना, मुंह में लगाम ना होना, जो मुंह में आवे सो कह देना, मुंह चाटना, खुशामद करना, मुंह भरना, घूस देना, मुंह लटकाना, रंज होना, मुंह आना, मुंह की बीमारी होना, मुंह की खाना, परास्त होना, मुंह सूखना, भयभीत होना, मुंह ताकना या जो होना, किसी का आसरा करना, मुंह में खून लगना, बुरी चाट पड़ना, चस्का लगना, मुंह फेरना, अकृपा करना, मुंह मीठा करना, प्रसन्न करना, मुंह में फूल झड़ना, मधुर बोलना, मुंह में घी शक्कर, किसी अच्छी भविष्यवाणी का अनुमोदन करना, मुंह से मुंह मिलाना, हाँ में हाँ मिलाना, बही खाता आदि में हिसाब सही ना लिखकर भी जमा खर्च या उत्तर सही लिख देना। नेक्स्ट है सिर आंखों पर होना, सहर्ष स्वीकार होना, सिर उठाना, फुर्सत पाना, विरोध में खड़ा होना, सिर पर चढ़ना, शोक होना, सिर ऊंचा करना, आदर का पात्र होना, सिर खाना, बकवास करना, सिर चढ़ाना, गुस्ताख करना, सिर झुकाना, आत्मसमर्पण करना, सिर पर पाँव रखकर भागना, बहुत जल्द भाग जाना, सिर पड़ना, नाम लगना, सिर खुल जाना, बहाना करना, सिर धुनना, शोक करना, सिर पर भूत सवार होना, एक ही रट लगाना, धुन सवार होना, सिर फिर जाना, पागल हो जाना, घमंड होना, सिर चढ़कर बोलना, छिपाए ना छिपना, सिर मारना, प्रयत्न करना, सिर पर खेलना, प्राण दे देना, सिर गंजा कर देना, मारने का भय दिखाना, सिर पर कफन बांधना, शहादत के लिए तैयार होना, हाथ आना, अधिकार में आना, हाथ खींचना, अलग होना, हाथ खुजलाना, किसी को पीटने की को जी चाहना, हाथ देना, सहायता देना, हाथ पसारना, मांगना, हाथ बटाना, मदद करना, हाथ लगाना, आरंभ करना, हाथ मलना, पछताना, हाथ गरम करना, घूस देना, हाथ चूमना, हर्ष व्यक्त करना, हाथ धोकर पीछे पड़ना, जी जान से लग जाना, हाथ पर हाथ धरे बैठना, बेकार बैठे रहना, हाथ फैलाना, याचना करना, हाथ मारना, उड़ा लेना, लाभ उठाना, हाथ साफ करना, मारना, उड़ा लेना, खूब खाना, हाथ धो बैठना, आशा खो देना, हाथापाई करना, मुठभेड़ होना, हाथ पकड़ना, किसी स्त्री की पत्नी बनाना, को पत्नी बनाना, आश्रय देना। अन्य मुहावरे वर्णक्रम अनुसार इस प्रकार है, जैसे अक्ल का दुश्मन मूर्ख, अक्ल चढ़ने जाना, बुद्धि की कमी होना, अन्न जल या दाना पानी उठना, जीविका ना रहना, रहने का सहयोग ना होना, तबादला स्थान परिवर्तन होना, अपना उल्लू सीधा करना, बेवकूफ़ बनाकर काम निकलवाना, अपने पाव में आप कुल्हाड़ी मारना, जानबूझकर आफत में पड़ना, अपने मुँह मियाँ मिट्ठू बनना, अपनी तारीफ आप करना, अगिया बेताल क्रोधी, अड़ाई चावल की खिचड़ी अलग पकाना, सबसे अलग रहना, अंगारों पर पैर रखना, अपने को खतरे में डालना, इतराना, अंगारों पर लौटना, क्रुद्ध होना, अक्ल का अजीर्ण होना, आवश्यकता से अधिक अक्ल होना, अक्ल दंग होना, चकित होना, अक्ल का पुतला, बहुत बुद्धिमान, अंत पाना, भेद पाना, अंतर के पट खोलना, विवेक से काम लेना, अक्ल के घोड़े दौड़ाना, अकल्पनाएं करना, अपनी डफली आप बजाना, अपने मन की करना, अंधे की लकड़ी एकमात्र सहारा, अंधों में काना राजा, अज्ञानियों में अल्पज्ञान वाले का सम्मान होना, अंक भरना, लिपट लेना, अंग टूटना, बहुत थक जाना, अंकुश देना, दबाव डालना, अंग में अंग चुराना, शर्माना, अंग अंग फूले ना समाना, आनंद विभोर होना, अंगार बनना, लाल होना, क्रोध करना, अचरा पसरना, मांगना, याचना करना, अंडे का शहजादा, अनुभवहीन, अटखेलिया सूझना, दिल लगी करना, अंधेर नगरी जहाँ धांधली और अन्याय होता है, अंधेरे मुंह प्रातःकाल तड़के, अक्ल पर पत्थर पड़ना, बुद्धि भ्रष्ट होना, अड़ियल टट्टू रुक रुक कर काम करना, अपना घर समझना, बिना संकोच व्यवहार, अपना सा मुंह लेकर रह जाना, शर्मिंदा होना, अपने पैरों पर खड़ा होना, स्वावलंबी होना, अड़चन डालना, बाधा उपस्थित करना, अरमान निकालना, इच्छाएं पूरी करना, अरण्य चंद्रिका, निष्प्रयोजन पदार्थ। नेक्स्ट है आकाश पाताल एक करना, अत्यधिक उद्योग या परिश्रम करना, आकाश से तारे तोड़ना, कठिन कार्य करना, आकाश से बातें करना, बहुत ऊंचा होना, आकाश छूना, बहुत ऊंचा होना, आग का पुतला क्रोधी, आग पर आग डालना, जले को जलाना, आग पर पानी डालना, क्रुद्ध को शांत करना, लड़ने वालों को समझाना बुझाना, आग पानी का बैर सहज वैर, आग बबूला होना, अति क्रुद्ध होना, आग बोना, झगड़ा लगाना, आग में भी डालना, झगड़ा बढ़ाना, क्रोध भड़काना, आग लगाकर तमाशा देखना, झगड़ा खड़ा कर उसमें आनंद लेना।
नेक्स्ट है आग लगाकर पानी को दौड़ना, पहले झगड़ा लगाकर फिर उसे शांत करने का यत्न करना, आग लगने पर कुआं खोदना, पहले से करने के काम को ऐन वक्त पर कर, करने चलना, आग से पानी होना, क्रोध करने के बाद शांत हो जाना, आग में कूद पड़ना, खतरा मोल लेना, आग उगलना, क्रोध प्रकट करना, आन की आन में फौरन ही आन रखना, मान रखना, आटे दाल का भाव मालूम होना, सांसारिक कठिनाइयों का ज्ञान होना, आटे दाल की फिक्र होना, जीविका की चिंता, आसमान दिखाना, पराजित करना, आठ आठ आंसू रोना, विलाप करना, आड़े आना, नुकसानदेह है, आड़े हाथों लेना, झिड़कना, बुरा भला कहना, आस्तीन का सांप, कपटी मित्र, इधर उधर करना, टाल मटोल करना, इंद्र का अखाड़ा, ऐश मौज की जगह ईंट से ईंट बजना, ध्वस्त होना, ईंट का जवाब पत्थर से देना, दुष्ट के साथ दुष्टता करना, ईंट का चांद, ईद का चांद होना, बहुत दिनों के बाद दिखाई देना, उड़ती खबर, वैसीर पैर की बात, उल्टी गंगा बहना, अनहोनी होना, उठते बैठते हर समय, उठ जाना, मर जाना, उठा रखना, बाकी रखना, उन्नीस बीस होना, बहुत कम अंतर होना, उल्लू सीधा करना, अपना स्वार्थ साधना, उल्टे छुरे से मुड़ना, बेवकूफ़ बनाकर लूटना, ऊंचा नीचा सुनाना, भला बुरा कहना, ऊंचा सुनना, कम सुनना, उथल पुथल मचाना, हलचल, एक से तीन बनाना, खूब नफा करना, एक लाठी से सबको हाँकना, उचित न्याय ना करना, एक आंख से देखना, समान भाव रखना, एक आंख ना बहाना, तनिक भी अच्छा ना लगना, एक ना चलना, कोई उपाय सफल ना होना, एड़ी चोटी का पसीना एक करना, खूब परिश्रम करना, ओखली में सिर देना, इच्छापूर्वक किसी झंझट में पड़ना, कष्ट सहने पर उतारू होना, ओस के मोती क्षण भंगूर क्षण भंगूर, कलई खुलना, भेद प्रकट होना, कलम तोड़ना, खूब लिखना, अनूठी उक्ति लिखना, अनुपम रचना करना, कलेजा फटना, दिल पर बेहद चोट पहुंचना, करवटें बदलना, बेचैन रहना, कांटा बिछाना, अड़चन डालना, काला अक्षर भैंस बराबर, अनपढ़, निरामूर्ख, कांटे बोना, बुराई करना, कांटों में घसीटना, संकट में डालना, कमर बांधना, कसना, दृढ़ संकल्प करना, काठ मार जाना, स्तब्ध हो जाना, काम तमाम करना, मार डालना, खत्म करना, किनारा करना, अलग होना, कौड़ी के मोल बिकना, बहुत सस्ता बिकना, कागजी घोड़े दौड़ना, व्यर्थ की लिखा पढ़ी करना, किरकिरा होना, आनंद बिगड़ जाना, कुत्ते की मौत मरना, बुरी तरह मरना, कोदो देकर पढ़ना, अधूरी शिक्षा पाना, कपास उठना, सांसारिक काम धंधों में लगे रहना, कीचड़ उछालना, निंदा करना, कोल्हू का बैल, खूब परिश्रमी, किताब का कीड़ा होना, बराबर पढ़ते रहना, कागज काला करना, बिना मतलब लिखना, कौड़ी का तिन समझना, तुच्छ समझना, कौड़ी काम का ना होना, किसी काम का ना होना, कोड़ी कोड़ी जोड़ना, छोटी मोटी सभी आय को कंजूसी के साथ बचा कर रखना, कचूमर निकालना, खूब पीटना, कटे पर नमक छिड़कना, विपत्ति के समय और दुख देना, कन्नी काटना, आंख बचाकर भाग जाना, कोहराम मचाना, दुखपूर्ण चीख पुकार, किस खेत के मूली, अधिकारहीन, शक्तिहीन, खम खाना, दबना, नष्ट होना, खटिया सेना, बीमार होना, खरी खोटी सुनाना, भला बुरा कहना, खाक में मिलना, बर्बाद होना, खार खाना, डाह करना, खेत आना, युद्ध में मारा जाना, खटाई में पड़ना, झमेले में पड़ना, पड़ा रहना, खा पका जाना, बर्बाद करना, खेल खेलना, परेशान करना, खाक छानना, भटकना, बहुत ढूंढना, खुशामदी, टट्टू, मुँह देखी करना, खूंटे के बल कूदना, किसी के भरोसे पर जोर या जोश दिखाना, खून का प्यासा, जान मारने पर उतारू, ख्याली पुलाव, सिर्फ कल्पना करना, गंगा लाभ होना, मर जाना, गला छूटना, पिंड छूटना, मुक्त होना, गीदड़ भभकी, मन में डरते हुए भी ऊपर से दिखावटी क्रोध करना, गुड़ गोबर करना, बनाया काम बिगाड़ना, गुड़ियों का खेल, सहज काम, गुरु घंटाला, बहुत चालाक। फ्रेंड्स, आप चाहिए तो इसके स्क्रीनशॉट ले लीजिए क्योंकि वीडियो लंबा होता जा रहा है। इन सबको आप एक बार पढ़ते जाइएगा या चाहो तो पॉज कर कर देख लीजिएगा। ये कुछ देखते हैं इम्पोर्टेंट, ये मैं करवा देती हूँ आपको। जैसे मिथकीय ऐतिहासिक नामों से संबंध मुहावरे हैं ये, जैसे कि अलाउद्दीन का चिराग, आश्चर्यजनक वस्तु, इंद्र का अखाड़ा, रास रंग से भरी सभा, इंद्रासन की परी, बहुत सुंदर स्त्री, कर्ण का दान, महादान, कारू का खजाना, अतुल धनराशि, कुबेर का धन या कोष, अतुल धनराशि, कुंभकर्णी नींद, बहुत गहरी लापरवाही की नींद, गोबर गणेश, मूर्ख, बुद्धू, निकम्मा, गोरख धंधा, बखेड़ा झंझट, चाणक्य नीति, कुटिल नीति, छुपा रुस्तम, असाधारण किंतु अप्रसिद्ध गुणी, तीस मार खान बनना, अपने को बहुत शूरवीर समझना और शेखी बघाड़ना, तुगलकी फरमान, जनता की सुविधा असुविधा का ख्याल किए बिना जारी किया गया शासनादेश, दुर्वासा का रूप, बहुत क्रोध करना, दुर्वासा का शाप, उग्र श्राप।
अधिक धनवान राम जाने, मनमाना हुक्म, धन कुबेर अधिक धनवान, नादिर शाही हुक्म, मनमाना हुक्म, नारद मुनि इधर उधर की बातें कर कलह कराने वाला व्यक्ति, परशुराम का कोप अत्यधिक क्रोध, पांचाली चीर बड़ी लंबी समाप्त न होने वाली वस्तु, ब्रह्मा पाश या फांस अत्यधिक मजबूत फंदा, भगीरथ प्रयत्न बहुत बड़ा प्रयत्न, भीष्म प्रतिज्ञा कठोर प्रतिज्ञा, महाभारत भयंकर झगड़ा भयंकर युद्ध, महाभारत मचना खूब लड़ाई झगड़ा होना, महाभारत मचाना खूब लड़ाई झगड़ा करना, यमलोक भेजना मार डालना, रामबाण तुरंत प्रभाव दिखाने या कभी ना चूकने वाली चीज, राम राज्य ऐसा राज्य जिसमें बहुत सुख हो, राम कहानी अपनी कहानी या आप बीती। नेक्स्ट है राम जाने मुझे नहीं मालूम एक प्रकार की, ये शपथ खाना, राम नाम सत्य हो जाना मर जाना, राम बाण औषध अचूक दवा, राम राम करना नमस्कार करना भगवान का नाम जपना, लंका कांड भयंकर विनाश, लंका डहाना किसी का सत्यानाश कर देना, लक्ष्मण रेखा अलंघ्य सीमा या मर्यादा, विभीषण घर का भेदी या भेदिया, शेख चिल्ली के इरादे हवाई योजना अमल में न आने वाले कार्य रूप में परिणत न होने वाले इरादे, श्री गणेश करना आरंभ होना, शनिचर सवार होना, दुर्भाग्य आना बुरे दिन आना, सुदामा की कुटिया गरीब की झोपड़ी, हमीर हट अनूठियान, हातिम ताई दानशील परोपकारी। नेक्स्ट टॉपिक दिया गया है पटवारी के हिंदी सिलेबस का टॉपिक है लोकोक्तियाँ या कहावतें। ध्यान से समझते जाइए, सुनते जाइए, एक बार समझ नहीं आए वीडियो तो आप रिपीट कर कर देख सकते हैं। लोकोक्तियों का अर्थ है लोक में प्रचलित उक्ति। जब कोई पूरा कथन किसी प्रसंग विशेष में अद्भुत किया जाता है तो लोकोक्ति कहलाता है। इसी को कहावत कहते हैं। उदाहरण इस प्रकार है, उस दिन बात ही बात में राम ने कहा, हाँ मैं अकेला ही कुआं खोद लूंगा। इस पर सभी ने हंसकर कहा, व्यर्थ बकबक करते हो, अकेला चना भाड़ नहीं फोड़ता। यहाँ अकेला चना भाड़ नहीं फोड़ता लोकोक्ति का प्रयोग किया गया है, जिसका अर्थ है एक व्यक्ति के करने से कोई कठिन काम पूरा नहीं होता है। मुहावरे और लोकोक्ति में अंतर क्या है? दोनों में अंतर कुछ इस प्रकार है, जैसे कि मुहावरा वाक्यांश होता है जबकि लोकोक्ति एक पूरा वाक्य होता है। दूसरे शब्दों में मुहावरों में उद्देश्य और विधेय नहीं होता है, जबकि लोकोक्ति में उद्देश्य और विधेय होता है।
मुहावरा वाक्य का अंश होता है, इसलिए उनका स्वतंत्र प्रयोग संभव नहीं है। उनका प्रयोग वाक्य के अंतर्गत ही संभव है। लोकोक्ति एक पूरे वाक्य के रूप में होता है, इसलिए उनका स्वतंत्र प्रयोग संभव है। मुहावरे शब्दों के लाक्षणिक या व्यंजनात्मक प्रयोग है, जबकि लोकोक्तियाँ वाक्यों के लाक्षणिक या व्यंजनात्मक प्रयोग है। लोकोक्तियाँ कहावतें उनके अर्थ इस प्रकार है, जैसे अशर्फी की लूट और कोयले पर छाप, मूल्यवान वस्तुओं को नष्ट करना और तुच्छ को सजोना, अधजल गगरी छलकत जाए, थोड़ी विद्या धन या बल होने पर इतराना, अंधों के आगे रोना, अपना दीदा खोना, निर्दयी या मूर्ख आगे दुखड़ा रोना, बेकार होना, अपनी करनी पार उतरनी, किए का फल भोगना, अपना ढेंढर ना देखे और दूसरे की फुली निहारे, अपना दोष ना देखकर दूसरों का दोष देखना, अपनी अपनी डफली अपना अपना राग, परस्पर संगठन या मेल ना रखना, आप डूबे जग डूबा, जो स्वयं बुरा होता है दूसरों को भी बुरा समझता है। आग लगनते झोपड़ा, जो निकले सो लाभ, नष्ट होती हुई वस्तुओं में से जो निकल आए वह लाभ ही है। आग लगाता कर जमालो दूर खड़ी, झगड़ा लगाकर अलग हो जाना। आगे नाथ न पीछे पगहा, अपना कोई ना होना, घर का अकेला होना। आगे कुआ पीछे खाई, हर तरफ हानि की आशंका। आंख का अंधा नाम नयन सुख, गुण के विरुद्ध नाम। आधा तीतर आधा बटेर, बेमेल स्थिति। आप भला तो जग भला, स्वयं अच्छे तो संसार अच्छा। आम का आम गुठली का दाम, सब तरह से लाभ ही लाभ। आए थे हरि भजन को ओटन लगे कपास, करने को तो कुछ आए और करने लगे कुछ और। इतनी सी जान गज भर की जवान, छोटा होना पर बढ़ बढ़ कर बोलना। ईंट का जवाब पत्थर, दुष्ट के साथ दुष्टता करना। इस हाथ दे उस हाथ ले, कर्मों का फल शीघ्र पाना। ईश्वर की माया कहीं धूप कहीं छाया, कहीं सुख कहीं दुख। उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, अपराधी की पकड़वाने वाले को डांट बताए। उद्योगिनी पुरुष सिंहन नुपैती लक्ष्मी, उद्योगी को ही धन मिलता है। ऊपर ऊपर बाबा जी, भीतर दगाबाजी, बाहर से अच्छा भीतर से बुरा। ऊंची दुकान फीका पकवान, बाहर ढकोसला भीतर कुछ नहीं। ऊंचे चढ़ के देखा तो घर घर एक लेखा, सभी एक समान। ऊंट किस करवट बैठता है, किसकी जीत होती है। ऊंट के मुंह में जीरा, जरूरत से बहुत कम। ऊंट बहे और गधा पूछे कितना पानी। जहां बड़ों का ठिकाना नहीं वहां छोटों का क्या कहना।
उधो का लेना ना माधव का देना, लटपट में अलग रहना। एक पंथ दो काज, एक नहीं दो लाभ। एक तो करेला आप तीता दूजे नीम चढ़ा। बुरे का और बुरे से संग होना। एक अनार सौ बीमार, एक वस्तु को सभी चाहने वाले। एक तो चोरी दूसरे सीना जोरी, दोष करके ना मानना। एक म्यान में दो तलवार, एक स्थान पर दो उग्र विचार वाले। ओछे की प्रीत बालू की भीत, नीचों का प्रेम क्षणिक। ओस चाटने से प्यास नहीं बुझती, अधिक कंजूसी से काम नहीं चलता। कबीरदास की उल्टी बानी, बरसे कंबल भीगे पानी। प्रकृति विरुद्ध काम। कहा राजा भोज कहाँ भोजवा गंगू तेली। छोटे का बड़े के साथ मिलान करना। कहे खेत की सुने खलिहान की, हुक्म कुछ और करना कुछ और। कहीं का ईंट कहीं का रोड़ा, भानुमति ने कुनवा जोड़ा। इधर उधर से सामान जुटाकर काम करना। काला अक्षर भैंस बराबर, निरा अनपढ़। नेक्स्ट है, काबुल में क्या गधे नहीं होते, अच्छे बुरे सभी जगह है। का वर्षा जब कृषि सुखाने, मौका बीत जाने पर कार्य करना व्यर्थ है। काठ की हाड़ी दूसरी बार नहीं चढ़ती, कपट का फल अच्छा नहीं होता। किसी का घर जले कोई तापे, दूसरे का दुख में देखकर अपने को सुखी मानना। खरी मजूरी चोखा काम, अच्छे मुआवजे में ही अच्छा फल प्राप्त होता। खोदा पहाड़ निकली चुहिया, कठिन परिश्रम थोड़ा लाभ। खेत खाए गधा मार खाए जोलहा, अपराध करे कोई दंड मिले किसी और को। गांव का जोगी जोंगड़ा आन गांव का सिद्ध। बाहर के व्यक्तियों का सम्मान पर अपने यहाँ के व्यक्तियों की कद्र नहीं। गुड़ गाय गुलगुले से परहेज, बनावटी परहेज। गोद में छोरा नगर में ढिंडोरा, पास की वस्तु का दूर जाकर ढूंढना। गाछे कटहल ओठे तेल, काम होने के पहले ही फल पाने की इच्छा। गरजे सो बरसे नहीं, बकवासी कुछ नहीं करता। गुरु गुड़ चेला चीनी, गुरु से शिष्य का ज़्यादा काबिल हो जाना। घड़ी में घर जले नौ घड़ी भद्रा, हानि के समय सुअवसर कुअवसर पर ध्यान न देना। घर पर फूस नहीं नाम धनपत, गुण कुछ नहीं पर गुणी कहलाना। घर का भेदी लंका ढाए, आपस की फूट से हानि होती है। घर की मुर्गी दाल बराबर, घर की वस्तु का कोई आदर नहीं करना। घर में दिया जलाकर मस्जिद में जलाना, दूसरे को सुधारने के पहले अपने को सुधारना। फ्रेंड्स ये आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, काफ़ी लंबा होने वाला है ये भी, या पढ़ते चाहिए।
नेक्स्ट टॉपिक आ गया है स्त्रीलिंग की परिभाषा। वह संज्ञा जब शब्द जो हमें स्त्री जाति का बोध कराते हैं, वह संज्ञा जो शब्द हमें स्त्री जाति का बोध कराते हैं, वे शब्द स्त्रीलिंग संज्ञा शब्द कहलाते हैं। जैसे एग्जाम्पल है सजीव, माता, लड़की, भेद, गाय, भैंस, बकरी, लोमड़ी, बंदरिया, मछली, बुढ़िया, शेरनी, नारी, रानी, राजकुमारी, बहन आदि। निर्जीव में धोती, टोपी, सड़क, सजा, भीड़, छत, किताब, ईंट, ईर्ष्या, मंजिल, परत, झोपड़ी, गंगा, नदी, शाखा, कुर्सी आदि। स्त्रीलिंग शब्द के उदाहरण हैं ख, ट, वट, हट, अणि आदि वर्णों से खत्म होने वाले शब्द, जैसे भूख, कोख, कड़वाहट, सजावट, जेठानी आदि। भाषा में बोलियां तथा लिपियों के नाम जैसे हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, उर्दू, फारसी, मराठी, देवनागरी आदि। तारीखों एवं तिथियों के नाम जैसे पूर्णिमा, अमावस्या, चतुर्थी, ग्यारस, प्रथमा, पहली, दूसरी आदि। स्त्रीलिंग रहने वाली संज्ञाएं जैसे मछली, तितली, मक्खी आदि। प्राणीवाचक संज्ञा जैसे संतान, सोतन, धाय आदि। समूहवाचक संज्ञा जैसे सेना, टोली, भीड़, सभा, कक्षा आदि। आहारों के नाम है रोटी, सब्जी, कचौरी, पूरी, इडली आदि। आभूषणों एवं वस्त्रों के नाम हैं जैसे धोती, टोपी, बिंदी, सलवार, साड़ी, कमीज, अंगूठी, पैंट, चूड़ी आदि। पुस्तकों के नाम जैसे महाभारत, रामायण, गीता, कुरान, बाइबल, रामचरितमानस आदि। नदियों के नाम हैं जैसे नर्मदा, गोदावरी, सतलुज, गंगा, यमुना, ब्रह्मपुत्र आदि। अनुस्वारांत, इकारांत, उकारांत, तकारांत, सकारांत आदि संज्ञाएं जैसे टोपी, चिट्टी, उदासी, सरसों, प्यास, छत, नदी, रात, मामी, भाभी आदि। राशियों के नाम हैं जैसे कुंभ, मीन, कन्या, तुला, कर्क आदि। मसालों के नाम हैं जैसे लौंग, इलायची, हल्दी, मिर्च, दालचीनी, सौंफ आदि। कुछ स्त्रीलिंग शब्दों का वाक्य में प्रयोग इस प्रकार है जैसे घटा, काली घटा का घमंड घटा। खटास, हमारे रिश्तों में थोड़ी खटास है। अंगड़ाई, हमें सुबह उठते ही एक अंगड़ाई लेनी चाहिए। आदत, मुझे धूम्रपान की आदत सी हो गई है। आँच, हमारे घर में आँच लग गई है।
एकता, अगर हमारे आपस में एकता नहीं होगी तो हम कमज़ोर पड़ जाएंगे। खटिया, एक कमरे में दो खटिया पड़ी थी। छत, तुम्हारी छत पर कोई खड़ा है। टक्कर, हम दोनों की गाड़ियों की आपस में टक्कर हो गई। तलाश, एक साल में हम उसकी तलाश कर रहे हैं। थकान, आजकल मुझे बहुत जल्दी थकान हो जाती है। जलवायु, एक साल में यहाँ की जलवायु बिल्कुल बदल गई है। तकदीर, अपनी तकदीर से ज़्यादा हमें कुछ नहीं मिलता। जांच, मैं अभी उसी की जांच कर रहा था। घोषणा, आओ और जाकर युद्ध की घोषणा कर दो। चुड़ैल, जब मैं रात में उठा तो एक चुड़ैल जा रही थी। जंग, जब हम दोनों के बीच एक जंग हो रही थी। कलम, मेरी कलम कल ही टूट गई थी। ठेस, उस व्यक्ति ने मुझे बहुत ठेस पहुंचाई है। बंदूक, यह बंदूक बहुत तेज आवाज़ करती है। भीख, हमें कभी भीख नहीं मांगनी चाहिए। नेक्स्ट है वचन। वचन की परिभाषा क्या है? संज्ञा या सर्वनाम के उस रूप को वचन कहते हैं जो उसके एक या एक से अधिक होने का बोध करता है। वचन के दो भेद होते हैं, एक वचन और बहुवचन। एक वचन शब्द के जिस रूप में संज्ञा में एक होने का बोध होता है उसे एक वचन कहते हैं। जैसे एक वचन के उदाहरण है, वह मेरे चाचा जी हैं, वह मेरे लिए चाय लाया, आप कब आए। बहुवचन शब्द के जिस रूप में उसकी संख्या में एक से अधिक होने का बोध हो उसे बहुवचन कहते हैं। जैसे बहुवचन के उदाहरण है, लड़के खेल रहे हैं, दरवाज़ा बंद करो। बड़ों के आदर के लिए भी हम किसी शब्द के बहुवचन का प्रयोग करते हैं। दादी जी आ रहे हैं, माता जी घर पर नहीं हैं। ऊपर दिए दोनों वाक्यों में है का प्रयोग किया गया है जो कि बहुवचन है, लेकिन आदर सूचक शब्दों में हम हे का प्रयोग कर लेते हैं जबकि उनको एक वचन ही माना गया है। वचन का प्रभाव इस प्रकार है, जिस प्रकार संज्ञा लिंग बदलने पर पूरा वाक्य प्रभावित हो जाता है, उसी प्रकार संज्ञा या सर्वनाम के वचन के बदलने पर वाक्य के दूसरे भागों पर भी प्रभाव है। वचन के बोलने से क्रिया भी प्रभावित होती है, जैसे वह आ रहा है एक वचन, वे आ रहे हैं बहुवचन। वह मोटरसाइकिल चला रहा है एक वचन, वे मोटरसाइकिल चला रहे हैं बहुवचन। वचन के बदलने का प्रभाव विशेषण पर भी पड़ता है, जैसे काला घोड़ा भाग गया एक वचन, काले घोड़े भाग गए बहुवचन। नीला कपड़ा सूख गया एक वचन और नीले कपड़े सूख गए बहुवचन। वचन संबंधी कुछ विशेष बातें हैं। कभी-कभी वचन बदलने से संज्ञा का रूप नहीं बदलता है, जैसे पत्थर टूट गया एक वचन और पत्थर टूट गए बहुवचन। आप देख सकते हैं कि ऊपर दिए हुए दोनों वाक्यों में वचन का परिवर्तन हुआ है, मगर संज्ञा पत्थर में कोई परिवर्तन नहीं हुआ है। आप यहाँ पर बहुवचन में बदलने के लिए पत्थर को पत्थरों नहीं लिख सकते हैं, यह एक अशुद्ध शब्द बन जाएगा जिसके कारण पूरा वाक्य अशुद्ध हो जाएगा। अन्य उदाहरण देखें, फूल खिल उठा एक वचन, फूल खिल उठे बहुवचन। प्रायः संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया और विशेषण के रूप को बदल कर ही उसके वचन में बदलाव लाया जा सकता है। जैसे गधा गधे गधो, बच्चा बच्चे बच्चों, लड़का लड़के लड़कों। समुदायवाचक संज्ञा में एक से अधिक लोगों के लिए एक वचन का प्रयोग होता है। जैसे सेना तैयार है एक वचन, कक्षा में शोर हो रहा है एक वचन। कुछ शब्दों में कारक शब्द जोड़ने से संज्ञा या सर्वनाम के वचन में परिवर्तन आ जाता है। जैसे माता या माताओं, बेटा बेटों, बहन बहने बहनों, भाई भाइयों, बच्चा बच्चों। ध्यान दें, संबोधन के लिए बहुवचन रूप में माताओं, बेटों इत्यादि के स्थान पर माताओं, बेटों इत्यादि आता है। कुछ संज्ञा शब्द हमेशा एक वचन में ही प्रयोग किए जाते हैं। जैसे पानी, घी, आग, चांद, सूरज, धरती, सच तथा मिथ्या। पदार्थ के रूप में वायु भी हमेशा एक वचन में ही प्रयोग होती है। कुछ संज्ञा शब्दों को हमेशा बहुवचन में प्रयोग किया जाता है, लेकिन इसमें हमेशा किसी एक व्यक्ति की ही बात की जाती है। जैसे मैंने हस्ताक्षर कर दिए हैं, बहुवचन। यहाँ देखा जाए तो यह पूरा वाक्य ही बहुवचन में है। वाक्य पढ़कर पता चल रहा है कि व्यक्ति ने कई हस्ताक्षर किए हैं, मगर हमने यह संज्ञा को एक वचन हस्ताक्षर में ही लिखा है। जैसे इसे हस्ताक्षरों नहीं लिख सकते, यह अशुद्ध होगा। मेरे आंसू निकल रहे हैं, बहुवचन। गर्व या स्वाभिमान के लिए बहुवचन का प्रयोग होता है। जैसे हमने कहा था सो हम आ गए, एक वचन। अब यहाँ पर एक ही व्यक्ति आया है, लेकिन मैं के स्थान पर बहुवचन हम का प्रयोग किया गया है। सभ्यता से पेश आने के लिए हम तू के स्थान पर तुम बहुवचन का प्रयोग करते हैं। जैसे रोहित तुम चले आओ जाओ, काजल तुम बड़ी ही बुद्धिमान हो। आदर के लिए बहुवचन का प्रयोग होता है। जैसे पिताजी बाहर गए हैं, यहाँ पर पिता एक वचन में होने पर भी है, बहुवचन का प्रयोग करके उनको आदर दिया गया है। अब वचन परिवर्तन कैसे होता है? जब तक हमने वचन के कुछ महत्वपूर्ण नियम पढ़े हैं, चलिए अब देखेंगे कि एक वचन को बहुवचन में कैसे बदलते हैं। जैसे एक वचन घोड़ा और बहुवचन घोड़े, बस्ता बस्ते, कटोरा कटोरे, डिब्बा डिब्बे, पौधा पौधे, रास्ता रास्ते, चश्मा चश्मे, कमरा कमरे, खंभा खंभे, काला काले, मटका मटके, पत्ता पत्ते, दाना दाने। परसर्ग रहित स्त्रीलिंग अकारांत शब्दों में आ को ए में बदलकर एक वचन से बहुवचन बनाना। जैसे याद यादें, बोतल बोतलें, नहर नहरें, पुस्तक पुस्तकें, कलम कलमे, रात रातें, सड़क सड़कें, बात बातें, बहन बहनें, किताब किताबें, बहसे बहसे, बहस बहसे, लहर लहरें। परसर्ग रहित स्त्रीलिंग अकारांत शब्दों में ए जोड़कर बनाना है। एक वचन बहुवचन। जैसे माला मालाएं, बला बलाएं, दवा दवाएं, हत्या हत्याएं, हवा हवाएं, लता लताएं, घटा घटाएं, बाला बलाएं और कला कलाएं। परसर्ग रहित स्त्रीलिंग एकांत शब्दों में या जोड़कर बहुवचन बनाना, जैसे तिथि तिथियाँ, पंक्ति पंक्तियाँ, नीति नीतियाँ, जाति जातियाँ, विधि विधियाँ, निधि निधियाँ। अब परसर्ग में ई जोड़कर ईया में, जैसे कि एक वचन बाली और बालियाँ, बर्फी बर्फियाँ, लड़की लड़कियाँ, भाभी भाभियाँ, दवाई दवाइयाँ, पाती पातियाँ, टुकड़े टुकड़ियाँ, लड़ी लड़ियाँ, स्त्री स्त्रियाँ, मिठाई मिठाइयाँ, घड़ी घड़ियाँ, कड़ी कड़ियाँ, चाबी चाबियाँ, टोपी टोपियाँ, मकड़ी मकाड़ियाँ। परसर्ग रहित स्त्रीलिंग उकारांत का उकारांत शब्दों का उई में बदलकर, जैसे कि वस्तु वस्तुएं, ऋतु ऋतुएं, लू लुएं, बहु बहुएं, धातु धातुएं, धेनु धेनुएं। अब या हो तो उसे या में बदल कर, जैसे चूहिया चूहिया, चिड़िया चिड़िया, डिबिया डिबिया, बुढ़िया बुढ़िया। इसी प्रकार जनगण वर्ग वृंद आदि जोड़कर, जैसे गुरु गुरुजन, अधिकारी अधिकारी वर्ग। आगे जैसे घर घरों, वाहन वाहनों, लता लताओं। उसी प्रकार मुखिया कई अनेक मुखिया, मौसा कई अनेक मौसा, हे बालक हे बालको, हे मुनि हे मुनियो, हे भाई हे भाइयों, अरे डाकू अरे डाकुओं। उसी प्रकार शब्दों का लिंग परिवर्तन, जैसे घोड़ा घोड़ी, देव देवी, दादा दादी, लड़का लड़की, ब्राह्मण ब्राह्मणी, नर नारी। इसी प्रकार बहुवचन बनाए गए हैं अक को ईका करके। अब धीरे धीरे या तो पॉज कर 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 वीडियो देख लीजिएगा, ये स्क्रीनशॉट लेते जाइएगा, आपको नोट्स फ्री में मिल जाएंगे। नेक्स्ट टॉपिक आ गया है हमारा समानार्थी शब्द। फ्रेंड, समानार्थी शब्द वे शब्द हैं जिन शब्दों का अर्थ एक समान होता है। क्या होता है? समानार्थी शब्द वे शब्द होते हैं जिन शब्दों का अर्थ एक समान होता है। समानार्थी शब्द को हम पर्यायवाची शब्द भी कहते हैं। पर्याय का अर्थ है समान, अर्थात वाची का अर्थ है बोले जाने वाले, अर्थात समान बोले जाने वाले शब्दों को हम पर्यायवाची शब्द या समानार्थी शब्द कहते हैं। पर्यायवाची शब्दों को या समानार्थी शब्दों को समानार्थक शब्द भी कहा जाता है। समानार्थी शब्द को अंग्रेजी में सिनोनिम्स कहते हैं। जैसे कि अंधकार को अंधेरा, तम, तिमिर, तिमिस्त्र, अकस्मात, अचानक, अनायास, एकदम, एकाएक, सहसा, अगणित, अनगिनत, अनंत, असंख्य, असीम, अग्नि, अनल, आग, ज्वाला, दव, पावक, वही, हुताशन, अज्ञान, अविद्या, अविवेक, जड़, मूर्ख, अतिथि, अभ्यागत, आगंतुक, पाहुना, मेहमान। अधिक को अति, अतिशय, ज़्यादा, प्रचुर। उसी प्रकार ये आगे दिया गया है अपमान का, अमृत, असुर। इनके ये आप देख लीजिएगा।
ये आपके नोट्स यूं ही तैयार हो जाएंगे, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और इनको पढ़कर बिल्कुल जाइएगा। बिल्कुल आप दो से तीन बार देखिए इसको, वीडियो को पूरा, और जो स्क्रीनशॉट लेने के हैं उनको आराम से बैठकर सुबह के टाइम पढ़िए, आपको याद हो जाएंगे सब चीज़ें। पंडित को क्या बोलते हैं? कोविद, पारंगत, बुद्धिमान, बुध, मनीषी, विज्ञ, विद्वान, शुद्धि। लेते जाइए स्क्रीनशॉट। वर्षा को वर्षात, बारिश, मह, वृष्टि, वृक्ष को तरु, दरखत, ध्रुव, पादप, पेड़, विटप। ध्यान से देखिए, चाहे तो वीडियो को पॉज कर कर भी आप पढ़ सकते हैं। अब क्रिया से भाववाचक संज्ञा बनाना, जैसे अस्थि, अस्तित्व, उड़ना, उड़ान, उतरना, उतराई, उतारना, उतार, उभरना, उभार, उलझना, उलझन, कमाना, कमाई, काटना, काट, खाना पीना, खान पान, खेलना, खेल। इसी प्रकार आगे भी इन्होंने बनाया गया है। अब आया है मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक हिंदी के सिलेबस का, हिंदी की प्रमुख रचनाएं एवं रचयिता के बारे में। फ्रेंड्स, यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक चैनल, तो प्लीज़ सबसे पहले चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और साइड में लगा बेल आइकन दबा दीजिए। इससे हमारे आने वाले नए वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच जाएंगे। और प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूलें, क्योंकि बहुत ही मेहनत लगती है इस वीडियो को बनाने में, ये नोट्स ढूंढने में आपके लिए ही हम इतनी मेहनत करते हैं। चलिए अब समझते हैं हिंदी के प्रमुख रचनाएं एवं रचयिता कौन-कौन है उनके बारे में। फ्रेंड्स, लेखक ही विट्ठलनाथ, रचनाएं हैं इनकी श्रृंगार रस मंडल, विधा है ब्रज भाषा गद्य, गोकुलनाथ चौरासी वैष्णवन की वार्ता, दो सौ बावन वैष्णवन की वार्ता गद्य साहित्य, नाभादास अष्टयाम ब्रजभाषा गद्य, वैकुंठमणि शुक्ल अघन महात्माएं वैशाख महात्माएं ब्रजभाषा गद्य, लल्लूलाल माधव विलास ब्रजभाषा गद्य, प्रेम सागर कहानी, बनारसी दास बनारसी विलास ब्रजभाषा गद्य, वैष्णवदास भक्तमाल प्रसंग ब्रजभाषा गद्य, गंग छंद।
चंद्र छंद बरनन की महिमा खड़ी बोली गद्य। राम प्रसाद निरंजनी भाषा योग वशिष्ठ खड़ी बोली गद्य। दौलत राम पद्य पुराण भाषानुवाद। मथुरानाथ शुक्ल पंचांग दर्शन भाषानुवाद। इंशा अल्लाह खां रानी केतकी की कहानी कहानी थी इनकी। मुंशी सदा सुखलाल सुखसागर खड़ी बोली गद्य। सदल मिश्र नासिकेतो पाख्यान आख्यान। जटमल गोरा बादल की कथा खड़ी बोली गद्य। देवकी नंदन चंद्रकांता उपन्यास था इनका। सदल मिश्र जी के नासिकेतोपाख्यान आख्यान, जटमल का बताई दिया, गोरा बादल की कथा खड़ी बोली गद्य थी। देवकी नंदन खत्री चंद्रकांता उपन्यास और राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद राजा भोज का सपना कहानी, राजा लक्ष्मण सिंह शकुंतला नाटक, किशोरीलाल गोस्वामी इंदुमती कहानी थी इनकी। श्रीनिवास दास परीक्षा गुरु उपन्यास, स्वामी दयानंद सरस्वती सत्यार्थ प्रकाश धार्मिक ग्रंथ, भारतेंदु हरिश्चंद्र अंधेर नगरी सत्य हरिश्चंद्र भारत दुर्दशा वेद की हिंसा हिंसा न भवती, दिल्ली दरबार दर्पण मदालसा सुलोचना नाटक निबंध संग्रह। प्रताप नारायण मिश्र हठी हम्मीर संगीत शकुंतला नाटक, कलिकोतकू पद्य नाटक, हमारा कर्तव्य और युग धर्म निबंध। श्याम सुंदर दास रहस्य रूपक साहित्य लोचन आलोचना, हिंदी भाषा और साहित्य का इतिहास इतिहास, भाषा विज्ञान, भाषा रहस्य, भाषा विज्ञान, वैज्ञानिक कोश, हिंदी शब्द सागर कोश। प्रेमचंद की बात करें तो गोदान, गबन कर्मभूमि, रंगभूमि, सेवा सदन, प्रेमा, श्रम निर्मला उपन्यास, प्रेम की वेदी, संग्राम करबला नाटक, मानसरोवर आठ भाग, पुस की रात, प्रेमांजलि कुछ विचार कहानी संग्रह, पुस की रात, प्रेमांजलि कुछ विचार कहानी संग्रह, कहानी और निबंध। वियोगी हरि श्रद्धाकरण प्रार्थना अनंतनाद गद्य काव्य, शुद्धवाणी उद्यान भावना उपदेश, हरिभाऊ उपाध्याय सर्वोदय की बुनियाद स्वतंत्रता की ओर निबंध, पुण्य स्मरण बापू के आश्रम में स्मरण, गुलाब राय नर से नारायण ठलुआ क्लब निबंध, मेरे निबंध मन की बातें मेरी असफलताएं आत्म, गुलाब राय नर से नारायण ठलुआ क्लब निबंध, मेरे निबंध मन की बातें मेरी असफलताएं आत्मकथा और हिंदी का विमर्श सिद्धांत और अध्ययन आलोचना, नवरस हिंदी नाट्य विमर्श आलोचना, रामचंद्र शुक्ल हिंदी साहित्य का सुबोध इतिहास इतिहास। विनोबा भावे की बात करें तो भूदान यज्ञ, गंगा गीता, प्रवचन जीवन और शिक्षण, गांव सुखी हम सुखी, चीर तारुण्य की साधना, विनोबा के विचार, आत्मज्ञान और विज्ञान उपदेश, राजघाट की सन्निधि में स्मरण।
संस्मरण। हजारी प्रसाद द्विवेदी की बात करें तो कुटज, कल्पलता, अशोक के फूल, विचार प्रभा, निबंध, पुनर्वा बाणभट्ट की आत्मकथा, चारुचंद्र लेख, अनाम दास का पौधा उपन्यास, हिंदी साहित्य की भूमिका, हिंदी साहित्य का आदिकाल इतिहास, हिंदी साहित्य कबीर सूर साहित्यनाथ, सिद्धों की बानियाँ आलोचना, महादेवी वर्मा विवेचनात्मक गद्य श्रृंखला की कड़ियाँ निबंध, अतीत के जलचित्र स्मृति की रेखाएं, पथ के साथी मेरा परिवार, संस्मरण और रेखाचित्र, गेहूं और गुलाब निबंध, पतितों के देश में उपन्यास, चीता के फूल कहानी, माटी की मूर्तें रेखाचित्र, अम्बपाला नाटक। श्री राम शर्मा की बात करें तो सन बयालीस की संस्मरण सेवाग्राम की डायरी, जंगल के बीच शिकार, बोलती प्रतिमा, प्राणों का सौदा। काका कालेलकर, सर्वोदय जीवन का काव्य यात्रा, हिमालय प्रवास, उस पार के पड़ोसी, बापू की झांकियाँ, जीवन लीला। विनय मोहन शर्मा की बात करें तो दक्षिण भारत की एक झलक, साहित्यवलोकन दृष्टिकोण, निबंध, साहित्य शोधन, समीक्षा, भाषा साहित्य समीक्षा, आलोचना, रेखाएं और रंग, हिंदी गीत गोविंद, शोध प्रविष्टि प्रविधि, संस्मरण और रेखा चित्र, धर्मवीर भारती, गुनाहों का देवता उपन्यास, सूरज का सातवां घोड़ा, अंधाधुन नदी प्यासी थी नाटक, ठेले पर हिमालय, कहानी अनकहानी पश्चंती निबंध, चांद और टूटे हुए लोग कहानी संग्रह, नीली झील, मानव मूल्य और साहित्य, एकाकी आलोचना, लक्ष्मी सागर वार्ष्णेय, फोर्ट विलियम कॉलेज आलोचना, हिंदी साहित्य का इतिहास, इतिहास, वृंदावन लाल वर्मा मृगनयनी उपन्यास, विष्णु प्रभाकर आवारा मसीहा जीवनी, मोहन राकेश आषाढ़ का एक दिन लहरों के राजहंस नाटक, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला कुल्ली भाट नाटक, माखनलाल चतुर्वेदी साहित्य देवता निबंध संग्रह, कला का अनुवाद कहानी संग्रह, अमृत राय के द्वारा कलम का सिपाही जीवनी, पांडे बेचैन शर्मा उग्र अपनी खबर आत्मकथा, हरिवंश राय बच्चन क्या भूलूं क्या याद करूं, नींद का निर्माण फिर आत्मकथा, डॉक्टर राजकुमार वर्मा दीपदान पृथ्वीराज की आंखें एकाकी, देवकी नंदन खत्री चंद्रकांता संतति भूतनाथ उपन्यास, अज्ञेय है शेखर एक जीवनी उपन्यास, चंद्रधर शर्मा गुलेरी उसने कहा था कहानी, राहुल सांकृत्यायन मेरी लद्दाख यात्रा मेरी तिब्बत यात्रा यात्रा साहित्य, डॉक्टर नामवर सिंह कविता के नए प्रतिमान आलोचना, जैनेन्द्र कुमार चिड़िया की बच्ची त्यागपत्र कहानी उपन्यास, फणीश्वरनाथ रेणु मेला आंचल उपन्यास, किशोरीलाल गोस्वामी इंदुमती कहानी, रामचंद्र शुक्ल ग्यारह वर्ष का समय कहानी, रश्मिमांसा आलोचना, चिंतामणि निबंध, भ्रमरंगित सार आलोचना, त्रिवेणी आलोचना, हिंदी साहित्य का इतिहास आलोचना, विचार विधि निबंध संग्रह, जयशंकर प्रसाद, आकाशदीप, आंधी पुरस्कार, इंद्रजाल कहानी, तितली कंकाल, स्कंदगुप्त, अजातशत्रु, चंद्रगुप्त, ध्रुव स्वामिनी, राज्यश्री, एक घुट, जन्मेजय का नागजय, कामायनी, कानन कुसुम, ये सभी कहानी है इनकी। पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी, झलमला, कुछ बिखरे पन्ने। पंचपात्र क्या लिखूं, पद्यवन तीर्थ सलील, प्रबंध परिजात, मकरंद बिंदु। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद है साहित्य संस्कृति का अध्ययन बापूजी के कदमों में, ये निबंध था इनका। भारतीय शिक्षा, शिक्षा और संस्कृति गांधी जी की देन, विविध, मेरी यूरोप यात्रा, यात्रा वृत्त। नेक्स्ट है उजली आग, मिट्टी की ओर, व्हाट पीपल, अर्धनारीश्वर, रेती के फूल, राष्ट्रभाषा और राष्ट्रीय एकता, दर्शन देश विदेश संस्कृति के चार अध्याय, भारतीय संस्कृति की एकता, शुद्ध शुद्ध कविता की ओर साहित्य और कला, ये इनकी यात्रा वृत्त थी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की। नेक्स्ट है रसवंती काव्य, भगवत शरण उपाध्याय, विश्व को एशिया की देन, इतिहास साक्षी है, इतिहास साक्षी है, खून के छींटे, ये निबंध। फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको यह वीडियो पसंद आई होगी, कुछ समझ आया होगा। यदि समझ नहीं आया है तो वीडियो को आप रिपीट कर कर आराम से देख लीजिएगा, और जो स्क्रीनशॉट लेने का था प्लीज़ उन्हें याद कर लीजिएगा, रट लीजिएगा। मैंने आपका हिंदी का सिलेबस के एक एक टॉपिक इसमें कवर करवा दिए हैं, पूरे नोट्स बहुत मेहनत से निकाले हैं, बहुत ही इम्पोर्टेंट नोट्स हैं। इसलिए यदि आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और साइड में लगा बेल आइकन दबा दीजिए। और वीडियो पसंद आई है तो इसे शेयर करना ना भूलें, अधिक से अधिक शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।